हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Hydrocarbons को। हाइड्रोकार्बन वैसे तो बच्चे जितनी भी इसकी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं वो आपको क्लास ट्वेल्थ में ऑलरेडी रिपीट में की ही हुई हैं, ठीक है। जब आप Organic Chemistry की सीरीज खोलेंगे तो वहां पे जो क्लास ट्वेल्थ वाला पार्ट है, मतलब Hydrocarbons एक्चुअली क्या होता है, Hydrocarbons ना एक ऐसा प्रिमिटिव सब्सटेंस होता है जिससे कि आप अल्कोहल तक पहुंच सकते हो, आप अल्कोहल भी इसी से बनाते हो, आप हैलो एल्केन भी बेसिकली इसी से बनाते हो, रिप्लेसमेंट करके एक हाइड्रोजन का विद द हैलोजन। आप एल्डिहाइड कीटोन भी इसी से पहुंचते हो। सो आप ये कह सकते हो कि ये एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है जो आगे के रिएक्शंस में काम आती है, ठीक। तो वो सारी रिएक्शंस ऑलरेडी हम लोग एक बार जहां जहां पे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कवर कर रखे हैं हमने ऑर्गेनिक की सीरीज में, वहां कवर्ड है। बट इसके साथ साथ इसमें कुछ एनसीईआरटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखो यार, एनसीईआरटी भी Hydrocarbons में ऐसा है कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके एआर टाइप क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, ठीक है, और एक आइसोमर में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। इसलिए इस लेक्चर में आई हैव ट्राइड कि Hydrocarbons को मैं आपको एनसीईआरटी से कवर करा दूं और उसके साथ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दूं नीट पीवाई, क्योंकि टफ से टफ क्वेश्चन कैसे आते हैं सारे चैप्टर्स को कंबाइन करके, मतलब Hydrocarbons को कंबाइन करके with alcohols, with haloalkanes and one aldehyde ketone and carboxylic acid. क्यों? क्योंकि इस बार आपका नीट का सिलेबस रिड्यूस हुआ है, तो जैसे आप सुनने में आ रहा है कि भाई टफ पेपर बन जाएगा, टफ वफ कुछ नहीं बनेगा, वो क्या करेंगे एक ही चैप्टर को कंबाइन करके दो तीन जगह पूछ लेंगे, सिंपल ऐसा करेंगे वो, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। देखो Hydrocarbons की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये हमारे लिए कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये फ्यूल्स की तरह कॉमर्शियली यूज किए जाते हैं, ठीक है, जो हमें एनर्जी देता है। अब टर्म से हम सबको पता है, क्लास में पढ़ते आ रहे हैं कि कार्बन और हाइड्रोजन से बना होता है, इसलिए हम इसको Hydrocarbons कहते हैं। एलएनजी जो हम लोग यूज करते हैं that is liquid liquefied nitrogen gas, है ना, नाइट्रो नाइट्रोजन गैस बोल दिया, सॉरी नेचुरल गैस है वो, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि जितना हाइड्रोकार्बन का कंबशन होता है ना, उतनी ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है। अब कंबशन के साथ इन लोगों के साथ अच्छी चीज क्या है, जैसे एलपीजी है या एलएनजी है, इसके साथ अच्छी चीज क्या है? अच्छी चीज ये है कि ये ना ज्यादा स्मोक प्रोड्यूस नहीं करते, ठीक है। इस वजह से क्या है कि बहुत सारे आपके लंग में ना डिजीजेस होती हैं जिसको आप कहते हो ऑक्यूपेशनल लंग डिजीजेस, ठीक है, जिसमें कि क्या है कि जैसे जो कोल वर्कर्स हैं या जो आपके फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, ग्लास वगैरह की फैक्ट्री में जहाँ बहुत ज्यादा टेम्परेचर यूज किया जाता है, तो वहां पे ये वाली जो गैसेस होती है ना, जो कि बहुत कम डस्ट या स्मोक प्रोड्यूस करती हैं, वो ज्यादा अच्छी रहती हैं रादर देन कि आप कन्वेंशनल चीजों को बर्न करके कोयला जला के एनर्जी लें, ठीक। क्यों? क्योंकि वो जो छोटे-छोटे माइक्रो पार्टिकल्स है ना, वो लंग्स में जाके क्या करवाते हैं, लंग्स में इंटरस्टिशियल लंग डिजीज करवाते हैं, जिससे कि लोगों के लंग्स खराब हो सकते हैं, फाइन। तो इसलिए यहाँ पे हाइड्रोकार्बन के केमिकल रिएक्शंस और हाइड्रोकार्बन चैप्टर को समझना जरूरी है, बिकॉज अल्टीमेटली ये चैप्टर आपको कहीं ना कहीं ये समझाएगा कि ह्यूमन बॉडी में अगर ये आता है तो किस तरीके से डिस्ट्रक्शन करता है। जैसे मैंने आपको एक लिंक बताई ना कि Hydrocarbons को जब आप बर्न करते हो तो जो फ्यूल वाली एनर्जी आती है वो तो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ जो स्मोक प्रोड्यूस होता है वो लंग्स को क्या करता है, ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज करवाता है, ठीक है। सिलिका फैक्ट्री में अलग होता है, इसमें अलग होता है, तो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब इसके आगे बात करते हैं। क्लासिफिकेशन हम सबको पता है कि तीन मेन कैटेगरी से हाइड्रोकार्बन को डिवाइड कर रखा है। दैट इज सबसे पहले तो ब्रॉड क्लासिफिकेशन क्या है, जरा ध्यान से देखना। क्लासिफिकेशन क्या कर रखा है, कार्बन कार्बन बॉन्ड के हिसाब से कर रखा है। अगर उसमें single single carbon carbon bond है तो उसको हम सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बोल देते हैं। सैचुरेटेड का मतलब ये होता है कि अब इसमें कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, इसकी चारों वैलेंसी कंप्लीट हो गई है वो भी सिंगल बॉन्ड से, तो अब इसमें कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि कोई एक्स्ट्रा बॉन्ड बन पाए, ठीक, या कोई आके एक अपना एक्स्ट्रा बॉन्ड बना पाए, ये कोई पॉसिबिलिटी नहीं, इसी को कहते हैं सैचुरेटेड, ठीक। सैचुरेटेड दो तरीके का हो सकता है, एक ओपन चेन हो सकता है, मतलब सीधी स्ट्रेट लाइन में हाइड्रोकार्बन की चेन हो, या तो रिंग के फॉर्म में हो सकती है हाइड्रोकार्बन चेन, क्लोज्ड रिंग के फॉर्म में हो सकती है, तो दो इसके फॉर्म्स है। अगर आप बात करें अनसैचुरेटेड की, अनसैचुरेटेड का मतलब होता है कि यहाँ पर ना एक एक्स्ट्रा डबल या ट्रिपल बॉन्ड है जो कि बड़ी आसानी से टूट सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आप उस पर लाकर किसी को रिएक्ट करवाएं। मतलब कोई भी अगर इसके साथ रिएक्ट करना चाहे बहुत आसानी से कर सकता है। क्यों? क्योंकि डबल बॉन्ड जो होता है वो सिंगल बॉन्ड से, यानी सिग्मा बॉन्ड से पाई बॉन्ड वीक होता है, इसलिए बड़ी आसानी से टूट के क्या करता है, सैचुरेटेड में चेंज होने की कोशिश करता है। सैचुरेटेड स्टेबल होता है, इसीलिए वो इनर्ट होता है अपने केमिकल रिएक्शंस में, जल्दी कोई केमिकल रिएक्शन देता नहीं है, जबकि अनसैचुरेटेड वाले थोड़े ज्यादा जल्दी केमिकल रिएक्शंस होते हैं। अब इसको आप अपनी लाइफ से रिलेट कर सकते हो। आप अगर किसी का अभी इंस्टाग्राम, फेसबुक या आप कोई भी हैंडल देख के परेशान हो कि अरे यार उनकी लाइफ इतनी मजे में चल रही है, हम यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, न्यू ईयर आने वाला है और हमें पढ़ना पड़ रहा है, तो बेटा वो ना अनसैचुरेटेड बॉन्ड है कि मतलब दिखता बहुत ऐसा लगता है कि ओ माय गॉड इतने बड़े बड़े बॉन्ड्स हैं तो सच में बहुत ज्यादा तुर्रम खा लाइफ चल रही होगी, बिल्कुल मजे में कट रही होगी। अल्टीमेटली वो सब खोखले हैं। क्यों? क्योंकि आपके इनर पीस के लिए ना आप, आपका मेंटल हैप्पीनेस बहुत जरूरी है, और वो अगर आपको सिलेक्शन से मिलता है तो उसके लिए पढ़ना जरूरी है। तो दूसरों की प्रोफाइल देख के अट्रैक्ट नहीं होना है, नहीं तो एल्कीन वाला काम होगा। इतना ज्यादा रिएक्टिव होते हैं ये लोग कि किसी भी रिएजेंट के साथ तुरंत अपना डबल बॉन्ड तोड़ के और अपने आप को सैचुरेटेड करने की कोशिश करते हैं। फाइन। और जो दिखावे वाले लोग हैं, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो वो लोग कहेंगे कि आपकी जिंदगी मजे में चल रही है। नाउ अब इसके बाद बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की, जिसको एरोमेटिक कार्बन बोलते हैं। देखो एरोमेटिक जो हाइड्रोकार्बन होते हैं ना, इनकी एक स्पेशल चीज क्या है, पहली बात तो ये हैवी होते हैं और साथ में इसमें से बहुत सारे कार्सिनोजेंस होते हैं। अब आप पूछोगे मैम कार्सिनोजेंस क्या होते हैं, टोबैको के पीछे देखा है ना, हमेशा लिखा रहता है injurious to health, can cause cancer, ठीक है। स्मोक के जो सिगरेट होते हैं उसके पीछे लिखा रहता है smoking is injurious to health. TV में हमेशा मुकेश करके आता रहता है कि लंग कैंसर हो गया, जिंदगी तबाह हो गई। तो कार्सिनोजन का मतलब होता है कि ऐसे सब्सटेंस जो आपकी बॉडी में म्यूटेशन कॉज करा दें। म्यूटेशन का मतलब है कि अभी ये नॉर्मल डीएनए था, इस डीएनए को इन्होंने तोड़ दिया छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में, जिसकी वजह से अब ये कैंसर बना सकता है। क्यों कैंसर बना सकता है? क्योंकि सेल डिवीजन की इसकी एबिलिटी चली जाएगी। तो ये जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं ना, ये बड़े आसानी से डीएनए को फ्रेगमेंट को तोड़ते हैं। क्यों तोड़ते हैं, अब ध्यान से समझना। जितनी ज्यादा बड़ी इनकी रिंग होगी, जितना बड़ा इसमें डबल बॉन्ड की रिंग होगी या रेजोनेंस की रिंग होगी, उतनी आसानी से ये डबल बॉन्ड की जगह पे ना नाइट्रोजन बेसिस चिपका सकते हैं अपने साथ। और अगर ये नाइट्रोजन बेसिस चिपकाएंगे तो डेफिनेट सी बात है कि डीएनए का स्ट्रक्चर तो खराब होगा ही होगा। इसीलिए इनको हम लोग कहते हैं कार्सिनोजेन या कैंसर कॉजिंग एजेंट। फाइन, तो ये चीज आपको समझ में आ गई। अब देखो मैं ना सिंपल आपका यहाँ पे कोरिलेशन डेवलप कर रही हूँ कि जो आप chemistry में पढ़ते हो वो बायोलॉजी में किस तरह इंपॉर्टेंट है और क्यों नीट में आता है, ठीक। अब देखो हमने ये सारी बात तो कर ली। होमोलॉगस सीरीज क्या होते हैं बच्चे? होमोलॉगस सीरीज क्या होते हैं कि एक अगर मीथेन ले लो, सी एच फोर ले लो, इसमें अगर तुम C H two C H two add करते जाओ तो डेफिनेट सी बात है कि तुम इसकी पूरी फैमिली बना सकते हो एल्केन्स की, and that is known as homologous series. कि जैसे जैसे आप एक सी एच टू ऐड करते जाएंगे एक एक पहले वाले कार्बन में, उस तरीके से आपके फैमिली के मेंबर्स बढ़ते जाएंगे, प्रोग्रेशन होता जाएगा, that is called homologous series. Fine. अब आते हैं एल्केन के जनरल फॉर्मूले पे। अब मुझे नहीं लगता कि किसी बच्चे को ये नहीं पता होगा कि C N H two N plus two is the general formula for alkane, C N H two N is general formula for alkene and C N H two N minus two is for alkyne. अगर नहीं समझ में आया है तो चलिए यहाँ पे मैं लिख देती हूँ। ये छोटे छोटे पेजेस जो मैंने आपको नोट्स के फॉर्म में दे रखे हैं ये इंपॉर्टेंट इसलिए है बेटा क्योंकि अगर आप ये पढ़ लोगे तो कम से कम आप अपने नोट्स कुछ यहाँ पे बना सकते हो और बाकी एनसीईआरटी का पीडीएफ आपको मिल ही जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक है। आप चाहें तो कनेक्ट कर सकते हैं ऑन दी टेलीग्राम और Instagram with the name of dr Tanya Singh. अभी हम सबके जनरल फॉर्मूला देख लेते हैं। एल्केन का क्या होता है? C N H two N plus two. Alkyne, alkene का क्या होता है? C N H two N. और एल्काइन का क्या होता है? C N H two N minus two, ठीक। जनरली ये इनका फॉर्मूला होता है। आप बोलोगे मैम कैसे, तो देखो जरा मीथेन है, मीथेन में कितने कार्बन है? एक कार्बन है, तो मीथेन का फॉर्मूला क्या बनेगा? सी वन एच कितना हो जाएगा? टू प्लस टू फोर, तो यही तो आता है मीथेन का, C H four is methane, ठीक है। मिथाइन का लिखेंगे तो क्या आ जाएगा? C one H two, right. और सही बात है भाई, डबल बॉन्ड वैसे तो मिथाइन एग्जिस्ट नहीं करता है, सॉरी इथाइन से हमें लिखना चाहिए। इथाइन का लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, क्योंकि डबल बॉन्ड तो डेफिनेट सी बात है दूसरे कार्बन से ही होगा ना, इसलिए। अब आते हैं यहाँ पे इथाइन का, इथीन का लिखने के लिए, तो what will happen, C two और एच कितना हो जाएगा? फोर। अब आप देखो बिल्कुल सही बात है, ये दो डबल बॉन्ड इधर चले गए तो दो ही तो हाइड्रोजन लगा सकते हैं, ये इधर एक लगा सकता है, एक इधर एक लगा सकता है, तो चार हाइड्रोजन हो जाएंगे। अगर आप इथाइन का देखो तो क्या आ जाएगा? सी टू एच टू। कैसे? तीन बॉन्ड अगर यहीं लग गए सी सी के बीच में तो एक एक ही हाइड्रोजन बचा ना दोनों साइड लगाने के लिए। बात समझ में आ रही है? तो ये इनका जनरल फॉर्मूला होता है जो आपको याद रखना है। फाइन, अब इसके आगे बढ़ते हैं। अब आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे, बट आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर मैंने ऑलरेडी बता रखा है, ठीक है। आपको इंपॉर्टेंस बता रखी है, एक चार्ट बनवा रखा है जनरल Organic Chemistry में जहां पे आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के ट्रिक बता रखी है कि कौन सा ग्रुप ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है तो नाम किसके हिसाब से जाएगा। सीधी सी बात है, अगर एक पार्टी में मान लो तुम लोग अभी जा रहे हो, ठीक, तो अभी क्या है, आप शर्मा जी के बेटे हैं या मिश्रा जी के बेटे हैं, फाइन, या सिंह साहब के बेटे हैं, बट जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा आप तब जाएंगे ना, तो बोला जाएगा कि ये लड़का मेडिकल में है या लड़की मेडिकल में है, इनके पापा शर्मा जी या मिश्रा जी हैं, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन बदल जाता है। सेम उसी तरीके से आईयूपीएसी में क्या होता है कि जो ज्यादा इंपॉर्टेंट ग्रुप्स होते हैं ना, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट और ज्यादा रिएक्टिव ग्रुप होते हैं, नाम हमेशा पेरेंट एटम में उनका लिया जाता है। अब जैसे यहाँ पे आपको सिंपली पता है कि इसमें सबसे लॉन्गेस्ट कार्बन चेन चूज करिए, वन टू थ्री फाइव। अब इसमें आप देखोगे कि हमेशा सेकंड पोजीशन पे क्या है, एक एक्स्ट्रा मिथाइल ग्रुप लगा है, तो क्या लिख देंगे, टू मिथाइल प्रोपेन, जिसको हम लोग आइसोब्यूटेन भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक्चुअली चार कार्बन का है, लेकिन क्या है, चौथा कार्बन इधर ना लगा के नीचे लगा दिया है, ठीक है। अभी हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म के बारे में। सेम इसी तरीके से नीचे देखो, ये हो गया पेंटेन, पेंटेन यानी पांच, one two three four five, pentane हो गया। अब ये एन पेंटेन, एन पेंटेन का मतलब होता है स्ट्रेट चेन नॉर्मल पेंटेन, ठीक। अब इसको कहा जाता है कि तुम पेंटेन को पांच कार्बन को, पांच कार्बन के हाइड्रोकार्बन को कितने तरीके से लिख सकते हो, तो पहले तो पांचों को स्ट्रेट चेन में लिख दो, फिर दूसरा तुम क्या कर सकते हो कि चार लिखो और एक को नीचे चिपका दो, यही तो किया है इन्होंने, दूसरे पोजीशन पे मिथाइल चिपका दिया और चार सीधे सीधे लिख दिए वन टू थ्री फोर, तो ये क्या हो गया ट्यू मिथाइल ब्यूटेन, जो कि आपका आइसोपेंटेन है, क्योंकि पांच कार्बन अभी भी है बट एक इधर वाले कार्बन को उठा के इन्होंने नीचे चिपका दिया है, ठीक। फिर अब क्या आया है, फिर अब और तीसरे तरीके से कैसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हैं कि एक कार्बन और हटाइए यहाँ से और किसी और पे चिपका दीजिए। अगर तुमने दोबारा इस पे चिपकाया तो क्या हो जाएगा, टू डाई मिथाइल, क्योंकि सेकंड पोजीशन पे दो मिथाइल ग्रुप लगे हैं, साथ में तीन कार्बन की एक लंबी सी चेन है, तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन, जिसको आप लोग नियोपेंटेन बोलते हो। जब एक ही कार्बन पे, जब एक ही कार्बन पे दो मिथाइल लग गए तो हुआ क्या, यहाँ पे टर्शरी बना ना, और इसके साथ साथ पेंटेन रिंग तो अब रह नहीं गई, तो हम इसको क्या नाम देंगे, नियोपेंटेन, फाइन। तो आप ये देख सकते हो कि पांच कार्बन को आप किस तरीके, कितने तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो भाई, सीधे एक स्ट्रेट चेन में एक नीचे लगाओ, दो नीचे लगा दो, ऊपर नीचे। इसको कहते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म और चेन आइसोमेरिज्म। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म का क्या मतलब होता है बेटा, फॉर्मूला सेम है। अगर आप अभी भी पेंटेन लिखोगे तो पेंटेन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सी फाइव एच ट्वेल्व, ठीक। सब में फॉर्मूला तीनों में सेम आएगा, चाहे तो काउंट कर लेना, लेकिन तीनों के स्ट्रक्चर ही डिफरेंट है। और स्ट्रक्चर कैसे डिफरेंट है भाई, चेन डिफरेंट है। यहाँ पे चेन, पेरेंट चेन देखो कितने कार्बन की है, यहाँ पे पेरेंट चेन पांच कार्बन की है, यहाँ पे पेरेंट चेन चार कार्बन की है, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे पेरेंट चेन तीन कार्बन की है। तो चेन ही टूट जा रही है, चेन ही टूट के अलग अलग स्ट्रक्चर्स बना रही है, that's why it is known as chain isomers, ठीक है। इसको हम लोग क्या कह देंगे, चेन आइसोमर कह देंगे। तब ये चीज आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब सेम यही एग्जाम्पल यहाँ पे एनसीईआरटी ने दे रखा है, क्योंकि हाइड्रोकार्बन में एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स थोड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए मैंने एनसीईआरटी में ही आपको नोट्स बना के दिए हैं। और आप ये नोट्स मैंने पहले भी बताया कि टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे आपको ये नोट मिल जाएंगे। तो अभी नोट्स बनाने पे मत ध्यान दो, सिंपल मेरी बात समझो, ठीक, बाकी सब कुछ तुमको मिल जाएगा। अब आते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है, डिफरेंट चेन आइसोमर लिखा गया है एल्केन्स का, जिसके करस्पॉन्डिंग फॉर्मूला, एल्केन का फॉर्मूला क्या है, सी सिक्स एच फोर्टीन, मतलब नॉर्मल एल्केन है सैचुरेटेड वाला।
अब और सबका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर रखना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, छह कार्बन ऐसे चिपका दो, one two three four five six, तो इसको क्या लिख देंगे, एन हेक्सेन। फिर अब क्या करेंगे, एक कार्बन तोड़ेंगे और पोजीशंस पे चिपकाना स्टार्ट करेंगे। तो अगर मैंने दूसरे पोजीशन पे चिपकाया तो टू मिथाइल पेंटेन, तीसरे पोजीशन पे चिपका दिया तो थ्री मिथाइल पेंटेन। फिर मैंने क्या किया, अब यहाँ पे अब, अब आप कुछ तेज बच्चे होंगे, वो कहेंगे मैम पहले आपने यहाँ चिपकाया, उसके बाद आपने यहाँ पे चिपकाया, तीसरे में यहाँ चिपका दो, है ना, तीसरे में यहाँ चिपका दो और चौथे में यहाँ चिपका दो। तो मैं कहूँगी बे, बे, बेटा जरा ध्यान देना, अगर आप यहाँ चिपकाओगे तो भी नाम टू मिथाइल पेंटेन ही आएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में अगर एक ही ग्रुप लगा है तो कार्बन एटम की नेमिंग हमेशा उस साइड से की जाती है जहां की जो ग्रुप लगा है उसको मिनिमम नंबर मिले। ये रूल तो पता है ना कि नॉमेनक्लेचर में नेमिंग किस साइड से की जाती है। अगर मैं इसको यहाँ चिपका दूंगी तो ऐसा नहीं है कि नेमिंग मैं इस साइड से करूंगी तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चौथे पोजीशन पे आ रहा है ये, और यहाँ से करूंगी तो दूसरे पे आ रहा है। तो हमेशा जो लोवेस्ट नंबर होता है वो हम लोग देते हैं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फंक्शनल ग्रुप को। तो अभी यहाँ पे कोई और फंक्शनल ग्रुप है ही नहीं, एक ही है। तो अगर मैं इसको यहाँ चिपकाऊंगी तो फिर से ये टू मिथाइल पेंटेन हो जाएगा, और इसको यहाँ चिपकाऊंगी तो फिर से यार ये हेक्सेन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पूरी की पूरी कार्बन चेन ऐसे हो गई ना, छह कार्बन की टर्मिनल हो गई ना, स्ट्रेट चेन में सब कुछ आ रहा है। तो समझ गए बात कि क्यों वहां पे नहीं चिपकाते हैं। अब आते हैं नीचे, नीचे क्या है, अब क्या करिए, तीसरे पोजीशन पे लग गया तो अब दूसरे को भी उठा के चिपकाना चालू करिए, दूसरे को उठा के इसके नीचे चिपकाइए। तो स्ट्रेट चेन के कार्बन कितने हो गए, वन टू थ्री फोर, यानी ब्यूटेन। और मिथाइल कहाँ कहाँ लगा है, दूसरे पोजीशन पे लगा है, तीसरे पोजीशन पे लगा है। आप इधर से भी काउंट करोगे तो दूसरा और तीसरा ही आएगा, इसलिए दोनों साइड से नॉमेनक्लेचर सेम होता है। आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के रूल होता है कि सबसे लॉन्गेस्ट जो स्ट्रेट कार्बन चेन होती है उसको आइडेंटिफाई करो, उसके बाद नेमिंग स्टार्ट करो कार्बन की कि वन टू थ्री फोर। सबसे लोएस्ट नंबर उस पे आना चाहिए जिसपे स्ट्रॉन्गेस्ट आपका फंक्शनल ग्रुप लगाओ, ठीक। और उसके बाद और एक तरीका है कि ये वाले को उठा के सेम पोजीशन पे चिपकाओ नियो बनाने के लिए। तो इन्होंने क्या किया है, इसको सेम पोजीशन पे चिपका दिया है। तो मतलब चार तरीके के चेन आइसोमर्स पॉसिबल हैं, स्ट्रक्चर को डिफरेंट करते हैं जो एक दूसरे के, ठीक। अब आप ध्यान से देखना, आपको मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी क्या होते हैं, अगर आपको याद हो। चलिए मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा देती हूँ primary secondary and tertiary carbon, क्योंकि वो बड़ा इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट है। देखो बेटा, अगर C H three C H two positive ये ऐसे लगा हुआ है तो इसको बोलेंगे प्राइमरी कार्बन। क्यों? क्योंकि जहां पे पॉजिटिव चार्ज है वो अपने से सिर्फ एक कार्बन से कनेक्टेड है। अगर इसको मैं ऐसे लिख दूं C H three C H C H three positive, ठीक है, इसको मैंने ऐसे लिख दिया, तो ये हो गया आपका सेकेंडरी कार्बन। क्या हो गया ये आपका सेकेंडरी कार्बन। क्यों? क्योंकि ये जो सी है, इस सी को दो तरफ से कार्बन ने घेर रखा है, तो अगर इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो दोनों तरफ के कार्बन भाई उसको हेल्प करेंगे, अपने अपने इलेक्ट्रॉन देंगे ताकि उसकी पॉजिटिविटी यानी इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी की जा सके।
अब आते हैं टर्शरी कार्बन पे। देखिए ये इस तरीके से है, C H three, C H three, C H three. अब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसको हम लोग बोलेंगे क्या, टर्शरी कार्बन। टर्शरी कार्बन क्यों? क्योंकि ये अपने साथ साथ अगर इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इसके पास तीन साइड से हेल्प करने के लिए तीन भाई हैं इसके कार्बन वाले, जो कि इसके इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा कर देंगे। टर्शरी कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होता है सेकेंडरी के कंपैरिजन में और प्राइमरी के कंपैरिजन में। सीधी सी बात है, अगर आप स्टेबिलिटी काउंट करेंगे तो टर्शरी वाले की ज्यादा होगी, देन होगा सेकेंडरी, देन होगा प्राइमरी। ये आपको मैं बार बार समझा चुकी हूँ अल्कोहल फिनॉल में, हेलो एल्केन में, इवन आपका जनरल Organic Chemistry में यहाँ पे फिर से समझा दिया। क्योंकि पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की कमी, तो जितना आसपास लोग होंगे उस कमी को थोड़ा थोड़ा पूरा करने के लिए उतना वो स्टेबल हो जाएगा। तो टर्शरी में बगल में तीन भाई हैं इसलिए वो ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। अब आपको ये चीज समझ में आ गई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब ये आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में क्या करते हैं, अगर आप एक हाइड्रोजन का ये जो एल्केन आपने बनाया है इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल के OH चिपका दीजिए। OH क्या है आपका, अल्कोहल है, तो नाम आप किसके हिसाब से दोगे, अल्कोहल के हिसाब से देंगे क्योंकि वो ज्यादा बड़ा ग्रुप है, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, one two three four five, pentol, pent one ol, क्योंकि पहले कार्बन पे भाई जिधर फंक्शनल ग्रुप लगेगा वहीं से कार्बन की नेमिंग स्टार्ट करेंगे, तो पहला कार्बन तो यही हो गया। या तो आप इसको पेंट वन ऑल लिखो या सीधे पेंटॉल लिख दो। अगर आप पेंट पेंट ऑल भी लिख रहे हो या पेंटॉल भी लिख रहे हो तो सब वही समझेंगे जो आप समझाना चाहते हैं, ठीक। वन को आपको रिप्रेजेंट करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन अगर आप सेकंड पोजीशन पे लगा रहे हैं तो आपको अलग से स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि भैया अल्कोहल कहाँ लगा है, ओएल अल्कोहल के लिए होता है, ठीक। ये चीज आपको देखनी है एक बार। जिन बच्चों को कोई भी डाउट होता है किसी तरीके का, वो टेलीग्राम ग्रुप पे या इंस्टाग्राम पे Dr Tanya Singh के नाम से आराम से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, चाहे वो आपके सिलेबस का हो, चाहे वो आपके प्रिपरेशन से रिलेटेड हो, will be glad to answer your questions. वहां पे जनरली हम लोग गूगल मीट के थ्रू क्लासेस कंडक्ट करते रहते हैं, तो आप वो भी आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं, दैट इज ओके, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, तो अब यहाँ पे कुछ इन्होंने एग्जाम्पल दे रखे हैं। मैं चाहती हूँ कि ये एग्जाम्पल आप लोग खुद से सॉल्व करें, क्योंकि जितना मैंने बताया ये वही दिया हुआ है। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वाला एग्जाम्पल अगर सॉल्व कर लोगे तो इसका मतलब तुम्हें आईयूपीएसी क्लियर है, ठीक है। तो जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस ये आपको करना ही करना है, ठीक। अब आगे आते हैं, longest chain of carbon atom corresponding to the parent alkane is written. ये तो मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले आईयूपीएसी का रूल क्या है कि सबसे लंबा चेन पहचानो। जैसे इसमें देख लो इतने सारे कार्बन कार्बन दिख रहे हैं, लेकिन सबसे लंबा चेन क्या है, वन टू थ्री फोर फाइव, ना पांच ही कार्बन है, one two three four five, इधर भी पांच आ रहा है। आगे चलिए one two three four five six seven eight, एक तो ये आ सकता है एट में, या सिक्स सेवन एट, तो स्ट्रेट चेन तो ये बन रही है ना, सॉरी ये तो ऐसे आ जाएगा one two three four five six seven, ठीक, ये भी सात ही कार्बन का है। सबसे लंबी चेन पहचाननी है तो one two three four five six seven eight, मतलब पेरेंट चेन ये हो जाएगी और नाम इसका होगा पेरेंट चेन में, ठीक है। ये वही बस कहना चाह रहा है, यही रूल आपको नीचे यहाँ पे समझाना चाह रहा है जो मैंने अभी आपको समझाया। अब आगे आते हैं, अब इसमें तुम्हें फॉर्मूला लिखने हैं, इन्होंने नाम दे रखा है, फॉर्मूला लिखने हैं, तो आई वांट कि बच्चे ये वाली एक्सरसाइज जरूर सॉल्व करें, जितना समझाया है उसके हिसाब से। देखो जैसे पहला एग्जाम्पल मैं बता देती हूँ, थर्ड पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन पे और फिफ्थ पोजीशन पे चार मिथाइल ग्रुप लगे हैं, क्योंकि इन्होंने लिखा है टेट्रा मिथाइल और उसके बाद लिखा है हेप्टेन। हेप्टेन का सबसे पहली बात क्या मतलब होता है? हेप्टेन का मतलब होता है आपका सात कार्बन। तो पहले सात की चेन बनाते हैं, तो देखो one two three four five six seven, चलो ये हो गया हेप्टेन का लंबा सा चेन। उसके बाद तीसरे, चौथे, चौथे, पांचवे, वन टू थ्री, तीसरे पे एक मिथाइल ग्रुप, चौथे पे एक मिथाइल ग्रुप, फिर चौथे पे एक मिथाइल ग्रुप और फिर पांचवे पे एक मिथाइल ग्रुप लगा दिया, और ये हो गया आपका three four four five tetramethyl heptane. ठीक है, तो ये आईयूपीएसी की चीजें आपको पता रहनी चाहिए। अब आते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ एल्केन्स पे, प्रॉपर्टीज एंड प्रिपरेशन। प्रिपरेशन सबसे पहले देखेंगे तो बड़ी सीधी सी बात है भाई, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, बड़ी जल्दी होती है उसको तुरंत सैचुरेटेड में बदलने के लिए। जैसे जो लोग अभी आपको मौज मस्ती करते हुए दिख रहे हैं, आपको लग रहा है उनकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो वही लोग कहेंगे कि यार तुम्हारी लाइफ ज्यादा अच्छी है। ठीक है, तो अनसैचुरेटेड लोग या अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बड़े रिएक्टिव होते हैं, तुरंत दूसरे को कॉपी करने की कोशिश करते हैं और उसमें बदलने की कोशिश करते हैं। क्या होगा, इथाइन अगर आपने लिया है, यहाँ पे अनसैचुरेशन का है, डबल बॉन्ड है एक आपका, यहाँ पे आप हाइड्रोजन ऐड करा दो। अब इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें जो रिएजेंट यूज हो रहा है, पैलेडियम, प्लैटिनम एंड निकल, अगर इनके प्रेजेंस में कभी भी तुम हाइड्रोजन ऐड करा रहे हो इन एल्कीन्स, तो हमेशा सैचुरेटेड वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है, saturated product will be form. वही यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है कि अनसैचुरेटेड से सैचुरेटेड बना रहे हैं, भाई जो डबल बॉन्ड है वो आसानी से टूटने को तैयार है, तो हम बड़ी आसानी से क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर हाइड्रोजन चिपका रहे हैं। Full and final, fine. अब आते हैं नीचे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जहां एग्जामिनर्स का दिल आता है। देखो ये जो जगह जगह पे दिल बना है ना, ये मैम का कोई शौक नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैम मेडिसिन वाली है तो उनको पता है कि असल में ह्यूमन का दिल ऐसा होता नहीं है। अभी तुम लोगों के लिए बड़ा होगा कि ऐसे दिल और इसमें तीर बड़े तेज लगता होगा, ठीक है, बट एक्चुअली मैं बताऊं तो आपके दिल को किसी की जरूरत नहीं है और ना किसी के तोड़ने से आपका दिल टूटता है। ये सब बकैती की बातें हैं, है ना। आपको मतलब होना चाहिए सिर्फ एग्जामिनर के दिल से कि एग्जामिनर का दिल कहाँ आता है। बाकी किसी के साथ गलत करो मत, लेकिन अगर कोई तुम्हारे साथ करके गया है तो ज्यादा रोना गाना भी मत मचाओ, क्योंकि जो करके गया है ये दिल के ऐसे टुकड़े वो बाद में रोएगा। फाइन, चलो ये तो माहौल को लाइट करने के लिए था। ऑन अ सीरियस नोट अब आते हैं वुड्स रिएक्शन पे। क्यों? क्योंकि इसमें एग्जामिनर का दिल आता है, बड़ा पूछा जाता है, ठीक है। एल्काइल हैलाइड्स में अगर आप ट्रीटमेंट करो सोडियम मेटल का in presence of dry ether, क्या करना है आपको कि सोडियम मेटल को ड्राई ईथर के साथ साथ आपको डालना है। और इसमें Br इसलिए रखा जाता है क्योंकि हम सबको पता है कि NaCl बड़ा जल्दी बनता है, NaBr बड़ा जल्दी बनता है, आयनिक कंपाउंड्स है ना, तुरंत एक दूसरे के साथ चिपकना चाहते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज। इसलिए क्या है कि आपको सोडियम को डालना है इनके साथ और किसी भी हैलो एल्केन को डालना है। होगा क्या, जब आप हैलो एल्केन को सोडियम के साथ डालेंगे, और वुड्स रिएक्शन अगर आपको याद हो तो हैलो एल्केन वाले चैप्टर में कवर्ड भी है, ठीक है।
यहाँ पे क्या होगा, ये सोडियम दोनों से ब्रोमीन खींच लेगा। अगर दो सोडियम डालोगे तो क्यों खींचेगा, वो कहेगा ऐसा है हम ज्यादा स्टेबल हैं, so NaBr positive negative made for each other, ठीक है, हमें तोड़ना नामुमकिन है, तुम तो कोवलेंट बॉन्ड बना रहे हो, तुमसे खींचना बड़ा आसान है। तो वहां पे क्या करेगा, ये दोनों के Br को खींच लेगा और दोनों को आपस में चिपका देगा, ठीक है, तुम दोनों आपस में रहो और हम दोनों आपस में रहें। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, डबलिंग हो रही है डायरेक्टली, समझ रहे हो। तुम एक हेलो एल्केन लेके चले हो जिसमें कि Br सॉल्ट है और उसमें तुमने सोडियम डाला, तो ये दोनों आपस में चिपक जाएंगे। तो अगर तुम ये एक कार्बन का लेके चले हो, दूसरा भी एक कार्बन का लेके चले हो, दोनों चिपके तो कितने कार्बन का बन जाएगा, दो कार्बन का। अगर तुम इधर एक लेके चले हो, इधर दो से तीन लेके चले हो, तो वो चिपकेंगे तो क्या होगा, ठीक है, वो आपको बताना है मुझे। वुड्स रिएक्शन में अगर आप टर्शरी या सेकेंडरी लेके चलोगे तो कई बार वो चिपकने के बजाय डीहाइड्रोहेलोजनेशन भी कर लेते हैं। अगर नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, मेरी बात यहीं पे भूल जानी है, ठीक है। अब आते हैं आगे, मतलब वुड्स रिएक्शन का आपको मतलब पता होना चाहिए कि जब हेलो एल्केन को सोडियम के साथ रिएक्ट करवाते हैं, वो भी ब्रोमीन सॉल्ट को ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, तो दोनों आपका जो हेलो एल्केन वाला पार्ट है वो एक दूसरे से चिपक जाता है, ठीक। अब आते हैं आपके कार्बोक्सिलिक एसिड्स पे। कार्बोक्सिलिक एसिड से कैसे बनाते हैं भैया, कार्बोक्सिलिक एसिड बहुत एसिडिक होता है, उसमें कोई भी बेस डाल दो वो क्या करेगा, और कार्बन ये कैल्शियम ऑक्साइड के साथ हीट कर दो। जैसे ही कैल्शियम ऑक्साइड के साथ हीट करोगे, पहली बात तो सोडियम क्या है, सोडियम तुरंत इससे निकलना चाहेगा, आयनिक कंपाउंड है, कहेगा ऐसा है मैं NaOH के साथ ठीक हूँ, तुम्हारे साथ ठीक नहीं हूँ, ये तुरंत यहाँ से निकलना चाहेगा। जैसे ही ये निकलेगा इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और CO2 डेफिनेट सी बात है गैसियस फॉर्म में ज्यादा स्टेबल है, वो भी छोड़ के निकल जाएगा, और ये सोडियम कार्बोनेट आयनिक कंपाउंड बना लेगा, और जो ये वाला कार्बन एटम बचा पेरेंट कार्बन, उसका आपका बन जाएगा हाइड्रोकार्बन, ठीक है। इतनी चीज आपको समझ में आनी चाहिए। मतलब एक चीज समझ में आ गई कि अगर आप कार्बोक्सिलिक एसिड का डिकार्बोक्सिलेशन करवाएंगे, कैल्शियम ऑक्साइड के प्रेजेंस में हीट करोगे, तो CO2 बाहर निकल जाएगा, उसका सोडियम सॉल्ट बाहर निकल जाएगा, और जो पेरेंट कार्बन है वो बन जाएगा आपके हाइड्रोकार्बन में। ये हम लोगों ने रिएक्शन ऑलरेडी कवर कर रखी है, एक बार ध्यान से जाके कार्बोक्सिलिक एसिड वाला लेक्चर देखिएगा। इसीलिए मैं कह रही थी कि सारे रिएक्शंस ऑलरेडी कवर्ड है, ठीक है। अब आपको ये चीजें ध्यान देनी। अब एक आता है कोल बेस्ड इलेक्ट्रोलिसिस मेथड, इसमें कुछ नहीं है, सेम वही कंसेप्ट फिर से है कि भैया हमने कार्बोक्सिलिक एसिड का एक सॉल्ट ले लिया सोडियम के साथ और उसमें पानी डाला, जब तुम इलेक्ट्रोलिसिस करोगे तो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज सेपरेट हो जाएगा, और एनोड और कैथोड पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, वही काम, सोडियम इससे बाहर निकला, बचा क्या CH3COO। एनोड पे दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, दोनों इलेक्ट्रॉन निकल गए तो क्या हुआ, दोनों इलेक्ट्रॉन निकल गए CO2 के साथ निकल गए, तो बचा क्या, एक फ्री रेडिकल CH3 का। और कैथोड पे क्या हो रहा है, कैथोड पे क्या हो रहा है, वाटर में इलेक्ट्रॉन ऐड करके हाइड्रोजन बना के निकल जा रहा है वो, ठीक है। तो जितने CH3 फ्री रेडिकल बनेंगे फिर वो दूसरे फ्री रेडिकल के साथ चिपकना चाहेंगे, इसीलिए वहां पे क्या होता है, हाइड्रोकार्बन्स बनते हैं। Is that clear? तो ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब इससे आप कभी भी मीथेन नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते, ये क्वेश्चन जो पूछा गया है इसका मैं आपको आंसर बता देती हूँ। बेटा मीथेन बनाने के लिए आपको देखो, मैंने यहाँ पे क्या बताया कि एनोड पे एक पेरेंट एटम ये वाला बचेगा फ्री रेडिकल के फॉर्म में, तो ऐसा एक ही मॉलिक्यूल थोड़ी होगा पूरे सोल्यूशन में, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, तो कहीं एक और सी एच थ्री ऐसे बचा होगा। जब ये दो फ्री रेडिकल आपस में मिलेंगे तुरंत बॉन्ड बना लेंगे, तो हमेशा ये क्या करेंगे, डबलिंग की तरह, वुड्स रिएक्शन की तरह बिहेव करेंगे। इसलिए अगर आप मीथेन बनाना चाहते हो इसका मतलब वो किसी और के साथ बॉन्ड बना ही नहीं रहा, ये तो पॉसिबिलिटी ही नहीं है ना, ये तो पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि वो फ्री रेडिकल किसी के साथ बॉन्ड ना बनाए, या तो उसको हाइड्रोजन तो सिंपल तब वो जाके मीथेन बनाएगा, जो कि यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। हाइड्रोजन तो गैस के फॉर्म में निकल जा रही है, हाइड्रोजन तो गैस के फॉर्म में निकल जा रही है, ठीक है। तो मीथेन आप इससे मेजर कंपाउंड की तरह नहीं बना सकते। जितने भी जुड़ने वाले हैं, जैसे C H three, C H three बना सकते हो, C H three, C H two, C H three बना सकते हो, मतलब जितने भी मल्टीपल हैं वो आप बना सकते हैं। अब आगे आते हैं, मैंने बताया ऑलमोस्ट नॉन पोलर होते हैं। भाई कार्बन और हाइड्रोजन में कितनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है, ज्यादा है ही नहीं। कार्बन और हाइड्रोजन में कोई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा बहुत है तो कार्बन अपनी तरफ खींच लेगा, हाइड्रोजन को छोड़ देगा। बट नॉर्मल सिचुएशंस में तो ये नॉन पोलर है। जैसे आपके जो भाई बहन होते हैं, जब तक आप घर पे हो कोई और कजन नहीं आता तो वो आपके साथ लड़ते हैं, आपके साथ रहते हैं, बट आपके साथ इनका उनका एक बॉन्ड है। जैसे ही भाई का दोस्त आ जाए या भाई का सबसे फेवरेट कजन आ जाए, वो आपको ऐसे दुत्कारेगा कि भाड़ में जाओ, मैं उसके साथ खेलूंगा, ठीक है। तो वही वाला खेल यहाँ पे भी है। नॉर्मली एल्केन्स नॉन पोलर होते हैं, लेकिन जब आप कोई रिएजेंट डालते हो जिसकी वजह से उसमें पोलैरिटी क्रिएट की जा सकती है, ठीक है। इसके साथ साथ क्या है, वॉन्डरवॉल फोर्सेस होते हैं। वॉन्डरवॉल फोर्सेस तो बेटा एक तरीके के ऐसे फोर्स हैं जो सरफेस एरिया और मॉलिक्यूलर वेट पे डिपेंड करते हैं। तो जितना ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट या सरफेस एरिया आपका Hydrocarbons कवर करेंगे उतना वॉन्डरवॉल फोर्स बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब देखो कलरलेस और ओडरलेस होते हैं, ये मैंने पहले बता दिया था। कुछ पेट्रोल और लोअर फ्रैक्शन ऑफ पेट्रोलियम जो है वो यूज किए जाते हैं, जो कि एक्चुअली हाइड्रोकार्बन से बनाए जाते हैं, to to clean the grease stains, जो ग्रीस स्टेन्स लग जाती है ना उनको क्लीन करने के लिए भी यूज किया जाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा क्या कि क्यों ऐसा होता है, ग्रीसी स्टेन्स को पेट्रोल, पेट्रोल या Hydrocarbons के लोअर पेट्रोलियम ही क्यों यूज किए जाते हैं, क्योंकि ग्रीस जो है वो क्या है, मिक्सचर ऑफ एल्केन्स है। ग्रीस जो लगता है वो भी क्या है, बेसिकली Hydrocarbons का ही एक मिक्सचर है, इसलिए वो क्या है, पानी से हाइड्रोफोबिक है। हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या होता है, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। यहाँ पे बड़ा अच्छी सी लाइन लिखी हुई है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक और लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। मतलब पानी क्या है, पानी क्या है, पानी में दो तरीके के आयंस है, H प्लस है और OH माइनस है। तो यहाँ पे पोलैरिटी है, ठीक है। तो पानी में वही डिसॉल्व कर सकता है जो पानी के साथ या तो हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले, H प्लस H प्लस ऐसे करके हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले, या तो हाइड्रोजन बॉन्ड उसकी तोड़ दे। हाइड्रोकार्बन में तो इतनी पोलैरिटी ही नहीं होती, तो वो पानी के साथ नहीं सॉल्युबल होते। इसीलिए जो ग्रीस वगैरह हाइड्रोकार्बन का आपका स्टेन होता है उसको रिमूव भी कौन करता है, पेट्रोलियम या पेट्रोलियम के प्रोडक्ट्स जो खुद भी हाइड्रोकार्बन है और हाइड्रोफोबिक है, मतलब पानी से डरते हैं क्योंकि पोलैरिटी नहीं है उनके अंदर, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई। अब जैसे जैसे आप हेलो एल्केन्स या हेलो अरीन्स या फिर Hydrocarbons का वेट बढ़ाओगे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। क्यों बढ़ता है? डेफिनेट सी बात है, मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता है, सरफेस एरिया बढ़ता है। तो ये चीज आप देख सकते हैं। अब ये चीज आपको बड़ी इंपॉर्टेंट है कि एल्केन जनरली इनर्ट रहते हैं, बड़े शांत बड़े प्यारे लोग हैं, इनको किसी से मतलब नहीं, किसी से, क्योंकि ये स्टेबल है ना, मेंटल पीस में है ये। लेकिन अगर आप एसिड बेसिस या ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट के साथ बड़े स्ट्रॉन्ग टेम्परेचर पे प्रेशर पे करवाना चाहो रिएक्शन तो करवा सकते हो, इजीली तो पॉसिबल नहीं है। फाइन, क्या करना है इसमें? इसमें सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। सब्स्टिट्यूशन का मतलब एक जैसे सी एच फोर है तो एक हाइड्रोजन हटाओ, उसकी जगह पे एक क्लोराइड चिपकाओ, इसी तरीके के रिएक्शंस पॉसिबल है। सब्स्टिट्यूशन का मतलब होता है रिप्लेसमेंट, ठीक। तो हैलोजनेशन अगर आपको कराना है तो क्या करना पड़ेगा, देखो यूवी लाइट देनी पड़ रही है, और उसके लिए आप क्या कर रहे हो, फिर एक हाइड्रोजन हट रहा है, एक क्लोरीन चिपक रहा है, फिर यहाँ से दूसरा हाइड्रोजन हटेगा, दूसरा क्लोरीन चिपक जाएगा, तो इस तरीके से चलता है प्रोसेस, ठीक है। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि ये वाला क्वेश्चन ए आर में पूछा जाता है और ये हमने आपको हेलो एल्केन में कवर करा रखा है, सेम पॉइंट यहाँ पे रिपीट करा दे रहे हैं कि जब आप एक ही एल्केन को डिफरेंट हैलोजन्स के साथ रिएक्शन करवाना चाहोगे तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैलोजन होता है फ्लोरीन का, फिर होता है क्लोरीन का, फिर ब्रोमीन का, फिर आयोडीन का, क्योंकि फ्लोरीन सबसे छोटा और सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है, क्लोरीन का साइज उससे बड़ा होता है तो वो थोड़ा कम रिएक्टिव होता है, तो रिएक्टिविटी इनकी ऐसे डिक्रीज करती जाती है। और आपका अगर आप बात करो कि एल्केन का कौन सा हाइड्रोकार्बन रिमूव करोगे, जैसे मान लो अभी तो सी एच फोर है तो चारों के चारों हाइड्रोजन एक जैसे हैं तो एक हटा दो। अगर आपका ये ऐसे हो जाए सी एच थ्री हो जाए, सी एच टू हो जाए और सी एच थ्री हो जाए, तो आप इसमें से कौन सा हाइड्रोजन हटाना चाहेंगे? तो आपको पता होना चाहिए कि जो फ्री रेडिकल बनता है इसमें टर्शरी वाला ज्यादा स्टेबल, सॉरी इसमें जो कार्बोकैटायन बनता है वो टर्शरी वाला ज्यादा स्टेबल होता है, देन सेकेंडरी देन प्राइमरी। वही काम यहाँ पे है, क्योंकि जब इसको आप तोड़ते हो ना सी एच बॉन्ड को, तो सी पे पॉजिटिव, एच पे क्या आता है, नेगेटिव चार्ज आता है, तभी यहाँ पे फ्लोरीन इसकी जगह लेता है या क्लोरीन इसकी जगह लेता है। तो फ्लोरीन या क्लोरीन जिस पे चिपकना चाहते हैं पॉजिटिव चार्ज पे, वो देखते हैं कि पॉजिटिव चार्ज कितना ज्यादा स्टेबल है। तो tertiary is more stable than secondary and secondary is more stable than primary. ये मल्टीपल टाइम्स रिपीट हो चुका है, ठीक है। इसी, इसी रीजन की वजह से अगर आप फ्लोरिनेशन कराते हैं तो बड़ा वायलेंट रिएक्शन होता है, जैसे आपने डाला नहीं कि रिएक्शन स्टार्ट, लेकिन अगर आप आयोडीनेशन कराएँगे तो वो बड़ा ही स्लो प्रोसेस होता है, स्लो रिएक्शन होता है, ठीक है, और रिवर्सिबल भी होता है। जबकि फ्लोरिनेशन तुम कंट्रोल नहीं कर सकते, जैसे ही रिएजेंट डालोगे तुरंत फ्लोरीन अपना चिपक जाएगा। फाइन। अब मैकेनिज्म मैंने बताया ही आपको कि एक तो फ्री रेडिकल की वजह से होता है। कैसे होता है? जब आप यूवी लाइट डालोगे तो क्लोरीन क्लोरीन टूटेगा, फिर ये क्या करेगा, एक फ्री रेडिकल दूसरे को बनाता है, जैसे एक, एक शैतान बच्चा बाकियों को बदमाशी सिखाता है, सेम उसी तरीके से ये फ्री रेडिकल दूसरों को फ्री रेडिकल बनना सिखाएगा। फ्री रेडिकल्स बड़े रिएक्टिव होते हैं क्योंकि इनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है जो अपने ऑर्बिट में स्पिन कर रहा होता है, ठीक। तो ये क्या करता है, इससे एक हाइड्रोजन छीनता है, इसको फ्री रेडिकल बना देता है, फिर ये वाला फ्री रेडिकल जाके और क्लोरीन तोड़वाता है, इस तरीके का प्रोसेस चलता है। तो इसको बोलते हैं इनिशिएशन, कि पहले तो फ्री रेडिकल बनाओ, होमोलिसिस यानी बॉन्ड को बराबरी में तोड़ो, फिर प्रोपोगेशन की जो बन गया वो बाकियों को बिगाड़े, बाकियों को फ्री रेडिकल बनाए, फिर टर्मिनेशन कि जितने फ्री रेडिकल बने अब चिपकना चालू करो आपस में, दैट इज कॉल्ड टर्मिनेशन, ठीक है।
इतनी बात समझ में आ गई। देखो कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल एक तरीके से बिहेव करते हैं, तो मतलब फ्री रेडिकल भी कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा कार्बन का, जो कि टर्शरी हो, फिर सेकेंडरी और फिर प्राइमरी, ठीक है। कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल एक जैसा बिहेव करते हैं, ये ट्रिक आपको हमेशा दिमाग में रखनी है। फिर दूसरा आते हैं कंबशन पे। कंबशन में क्या करते हैं, जब भी आप Hydrocarbons को बर्न करोगे ना तो लार्ज अमाउंट ऑफ हीट निकलती है, इसीलिए तो फ्यूल्स की तरह यूज किए जाएँगे। अब पता चला हम फ्यूल की तरह हाइड्रोकार्बन को यूज कर रहे हैं और एनर्जी मिल रही है पचास जूल, तो बेकार है भैया, क्यों यूज कर रहे हो? एनर्जी का मतलब है कि तुमको ताकत चाहिए, तुमको उसको कन्वर्ट करना है कोई और काम कराने में। अब तुमको एनर्जी अगर मिल ही नहीं रही है तो तुम क्यों उसको कंबस्ट करोगे या क्यों उसको फ्यूल की तरह यूज करोगे, एम आई राइट? तो ये चीज है। अब आते हैं large amount of heat combustion की वजह से निकलता है, इसलिए इनको फ्यूल्स की तरह यूज किया जाता है। ये एक बार एआर में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे मैंने स्पेसिफिकली मेंशन कर रखा है, ठीक है। अब कंबशन से इनके ना बहुत ज्यादा ब्लैक पिगमेंट्स और आप कह लो स्मोकी मटेरियल भी बनता है, तो वो जो ब्लैक बच जाता है ना इनका, वो इंक की तरह प्रिंटर्स में यूज किया जा सकता है या पिगमेंट्स में यूज किया जा सकता है। फिर थर्ड आता है इनका reaction controlled oxidation. Controlled oxidation का क्या मतलब हुआ कि जो आपका हाइड्रोकार्बन है इसमें ऑक्सीजन ऐड करा दो, डेफिनेट सी बात है बीच में एक ऑक्सीजन घुसाओगे तो अल्कोहल बनेगा। मजे की बात यह है कि इसके रिएजेंट्स आपको याद रखने हैं। पहला रिएजेंट याद रखना है कॉपर एट 523 केल्विन 100 एटमॉस्फेयर। अब तुम पूछोगे मैम ऐसा क्यों, तो मैम कहेंगी बेटा हम chemistry लैब में काम नहीं करते थे, ठीक है। तो ये कुछ रिएजेंट्स जो ऐसा करवाते हैं हमें उनको याद रखना ही पड़ेगा कि ये ऐसा करवाते हैं। अब बॉडी में किडनी ही क्यों यूरिन बनाता है, हार्ट क्यों नहीं बनाता, तो इसका तो कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है ना। इसी तरीके से ये जो कॉपर का है, कुछ इंपॉर्टेंट रिएजेंट्स कुछ कॉन्वर्जेशन को हेल्प करते हैं और वो चीज हमें याद रहनी चाहिए। जैसे कॉपर है, अगर आप इसमें ऑक्सीजन ऐड करवाना चाहेंगे तो करवा सकते हैं। मोलिब्डेनम के ऑक्साइड्स हैं, ये भी ऑक्सीजन ऐड करवा देता है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, कॉपर से ऐड कराओगे तो अल्कोहल तक जाओगे, मोलिब्डेनम थोड़ा स्ट्रांग हो जाता है तो वो आपको एल्डिहाइड तक लेके जाता है। और सबसे स्ट्रांग होता है तुम्हारा ये वाले सॉल्ट्स जो कार्बोक्सिलिक एसिड और मैंगनीज के सॉल्ट्स होते हैं, ये डायरेक्टली अपने जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड बनाएँगे, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसके साथ साथ क्या देखना है कि ऑर्डिनरी एल्केन्स जो है, अच्छा ये ट्रिक मैंने आपको हमेशा बताई होगी कि बच्चों हाइड्रोकार्बन से सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, हम लोग बनाते हैं हेलो एल्केन, मतलब एक हाइड्रोजन को हटा के उसमें आपका कोई भी हैलोजन ग्रुप लगा देते हैं। उसके बाद यहाँ से आप अल्कोहल तक पहुँचते हो और अल्कोहल को जब ऑक्सीडाइज करते हो तो बनाते हो एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड या कीटोन डिपेंडिंग अपॉन कि प्राइमरी अल्कोहल है या सेकेंडरी अल्कोहल है। उसके बाद अगर आप इसको ऑक्सीडाइज करोगे तो बनाओगे कार्बोक्सिलिक एसिड। ये पूरी ऑक्सीडेशन की सीरीज है जो आपको पता रहनी चाहिए। रिडक्शन में जस्ट उसका उल्टा हो जाएगा, तो ये आपको स्टॉपेज पता रहने चाहिए, ट्रिप की तरह एकदम दिमाग में बैठे होने चाहिए, तब आप रिएक्शंस को प्रिडिक्ट कर पाओगे कि ये थोड़ा वीक वाला है तो अल्कोहल तक ले जा सकता है, ये स्ट्रॉन्ग वाला है तो एल्डिहाइड तक ले जा सकता है, और ये कार्बोक्सिलिक एसिड वाला है तो बिल्कुल एंड पे ले जाके कार्बोक्सिलिक एसिड पे छोड़ देगा, ठीक है। अब इसमें आते हैं कि वैसे तो एल्केन्स जिनके पास जिनके पास भी टर्शरी, टर्शरी हाइड्रोजन एटम होता है वो अपने अल्कोहल में चेंज होते हैं इन प्रेजेंस ऑफ KMnO4। बड़ा इंपॉर्टेंट है, दिख रहा है तुमको कह रहे छोटा सा लिखा है, इग्नोर कर दो, एग्जामिनर यहीं खेल जाएगा। इसलिए खेलेगा क्योंकि KMnO4 सिर्फ और सिर्फ टर्श एल्केन्स जिनके पास टर्शरी हाइड्रोजन हो, टर्शरी हाइड्रोजन का क्या मतलब हुआ, एक कार्बन ये तीनों तरफ से कार्बन चिपके हुए हैं इसके पास, और इसके पास एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो ये हाइड्रोजन इसका टर्शरी हाइड्रोजन है। क्यों? क्योंकि जिस कार्बन से लगा है वो टर्शरी कार्बन है। तो ऐसे हैलोजन जिनके पास टर्शरी हाइड्रोजन होगा वही उसको अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा और किसी को नहीं कर पाएगा, सिंपल बात, ठीक है। तो ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए कि ये करता तो है लेकिन इसकी कंडीशन है कि टर्शरी हाइड्रोजन उसको मिलना चाहिए तब वो करेगा। अब आते हैं आइसोमेरिज्म पे। आइसोमेरिज्म का मतलब होता है फॉर्मूला तो सेम है बट स्ट्रक्चर डिफरेंट है, प्रॉपर्टीज डिफरेंट है। अब अगर आप देखो, अगर आप क्या करो, जैसे एन एल्केन है उसको तुमने हीट किया एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड और हाइड्रोजन क्लोराइड के प्रेजेंस में, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के रिएजेंट पता नहीं कितनी जगह यूज किए जाते हैं। तो क्या होगा इसमें, क्या होगा कि जितना ये बड़ा चेन है ना वो, वो क्या करता है, ये फ्री रेडिकल बनवाता है। जो फ्री, जो आपका फ्रीडल क्राफ्ट वाला होता है ना रिएक्शन AlCl3, FeCl3 के प्रेजेंस में या HCl के प्रेजेंस में, ये फ्री रेडिकल बनवाता है। तो जो बड़ी सी चेन होती है उसमें एक एक पार्ट तोड़ के क्या करता है, सबको फ्री रेडिकल में कन्वर्ट कर देता है। और फिर ये फ्री रेडिकल बड़ी वाली चेन के कहीं कहीं पे अटैक करता रहता है और क्या बनाता रहता है, आइसोमर्स बनाते रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ से समझ में आ गई। अभी हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे कि ये वाला रिएजेंट फ्री रेडिकल कैसे बनाता है, ये आपको पढ़ना है आगे। फिर एरोमेटाइजेशन, एरोमेटाइजेशन का क्या मतलब है कि भैया हम स्ट्रेट चेन थे, सिंपल सिंपल थे, हमको रिंग में कन्वर्ट कर दिया और एरोमेटिक बना दिया। एरोमेटिक कंपाउंड्स की अपनी प्रॉपर्टीज होती हैं, बड़े स्टेबल होते हैं, इतने आसानी से एक दूसरे में चेंज नहीं होते, अपने ऊपर किसी को ऐड करा सकते हैं बट अपना बेसिक स्ट्रक्चर कभी चेंज नहीं करते, ठीक है। अब एरोमेटिक बनाने के लिए, स्टेबिलिटी के जाने के लिए ज्यादा एनर्जी तो चाहिए और ज्यादा प्रेशर भी चाहिए, तो डेफिनेट सी बात है टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा, प्रेशर भी बढ़ जाएगा। अब देखो करते क्या है ये लोग, ये स्ट्रेट चेन इस तरीके से हाइड्रोकार्बन ले लेंगे, इसको इतने ज्यादा टेम्परेचर पे और प्रेशर पे और आपके क्रोमियम के ऑक्सीडाइज ऑक्साइड्स के साथ क्या करेंगे, ये सारे हाइड्रोजन निकाल के डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड बना के एक दूसरे के साथ चिपका देंगे। ये एक रिएक्शन इकलौती है जहां पे स्ट्रेट चेन के साथ बेंजीन बनाना दिखाया हुआ है पूरी Organic Chemistry में, इसलिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट है एरोमेटाइजेशन को, ठीक है। या इसको रिफॉर्मिंग भी कहते हैं कि स्ट्रेट चेन से डायरेक्टली तुम रिंग भी नहीं बना रहे हो, एरोमेटिक रिंग बना रहे हो जो कि स्टेबल बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, इसीलिए इतना हाई एनर्जी हाई प्रेशर चाहिए उसको, ठीक। उसके बाद आता है तुम्हारा स्टीम से। तो बड़ी सीधी सी बात है कि भैया अगर किसी भी हाइड्रोकार्बन को वाटर के साथ हीट करोगे तो क्या होगा कि अगर आप मीथेन को कर रहे हो, पर्टिकुलरली ये रिएक्शन मीथेन के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब वो आगे अल्कोहल तो बना नहीं सकती है, है ना। अल्कोहल क्यों नहीं बना सकती, निकल हमेशा हाइड्रोजन निकालने के काम आता है। मैंने आपको बताया था पैलेडियम, प्लैटिनम, निकल हमेशा डिहाइड्रोजनेशन करवाते हैं। तो ये क्या करेगा, अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से हाइड्रोजन निकाल के बाहर कर देगा, हाइड्रोजन निकाल के बाहर करेगा तो आपको ऑक्सीजन चिपका देगा ये और सीओ बनाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये चीज आपको याद रहनी चाहिए। पायरोलिसिस का क्या मतलब है, जैसे यहाँ पे क्या कर रहे थे, बड़ी सी चेन को क्या कर रहे थे, रिंग फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे थे। पायरोलिसिस का मतलब है बड़ी सी चेन को इतने ज्यादा टेम्परेचर दे दो सब टूट जाए, सब टूट के छोटे छोटे पार्ट्स में चला जाए। जैसे, जैसे क्या है पायरोलिसिस का मतलब कि अगर छह कार्बन चौदह हाइड्रोजन का कोई कंपाउंड है, उसको मैंने 773 केल्विन दे दिया, इतना हाई टेम्परेचर, तो होगा क्या, दो हाइड्रोजन टूट के निकल सकते हैं, हो सकता है दो कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन टूट के निकल जाए, हो सकता है तीन कार्बन अलग हो जाए, दो कार्बन अलग हो जाए, एक कार्बन अलग हो जाए। मतलब बेसिकली बड़ी चेन को टेम्परेचर के प्रेजेंस में छोटे छोटे चेन्स में तोड़ना, दैट इज पायरोलिसिस। पायरोलिसिस से क्या होता है ना बेटा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से ये भी चलता है और इसी से आपका ऑयल, गैसेस, पेट्रोल, केरोसिन वगैरह बनता है, जो आपका बहुत सालों तक जैसे प्लांट मटेरियल और एनिमल डेड मटेरियल नीचे जमीन के दबा रहता है, वहां पे क्या होता है, इतना हाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है और साथ में इतना ह्यूमिड एनवायरनमेंट होता है, टेम्परेचर भी बहुत ज्यादा होता है, तो क्या होता है बड़े बड़े Hydrocarbons जो हमारी मसल में, बॉडी में प्रेजेंट हैं, वो टूट टूट के छोटे छोटे कंपाउंड्स बना लेते हैं, जिसकी वजह से पेट्रोलियम टाइप के प्रोडक्ट्स बनते हैं। ठीक है, तो वहां पे पायरोलिसिस आपका काम आती है। अब आते हैं आगे कॉन्फॉर्मेशंस पे। देखो दिया इन्होंने एनसीईआरटी में बहुत ज्यादा है, इसलिए बच्चे डरते भी हैं, और एआर इसमें बड़े पूछे जाते हैं कॉन्फॉर्मेशंस पे, इसलिए मैंने इसको डायरेक्टली यहीं पे दिखाया है। कॉन्फॉर्मेशन का क्या मतलब है बेटा? कॉन्फॉर्मेशंस का मतलब होता है कि ये कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है और ये अपने साइड तीन हाइड्रोजन से अटैच्ड है, तीन तीन हाइड्रोजन से अटैच, कार्बन की वैलेंसी चार होती है, चारों चारों सिंगल सिग्मा बॉन्ड्स है। तो ये वाला जो बॉन्ड है ना, इसके अगेंस्ट रोटेशन पॉसिबल है दोनों कार्बन का। भाई थ्री डी स्ट्रक्चर अगर आप इमेजिन करें तो भाई ये इधर रोटेट कर सकता है, ये इधर रोटेट कर सकता है। कोई टू डी स्ट्रक्चर तो होता नहीं है ऑर्गेनिक, थ्री डी स्ट्रक्चर होता है, तो रोटेशन पॉसिबल होता है सिग्मा बॉन्ड के अक्रॉस में। इसलिए हमेशा ये लोग आपस में रोटेट करते रहते हैं। जैसे आपने वो क्यूब वाला गेम खेला है जिसमें आपको सारे कलर के क्यूब, एक पूरा फेज ऐसे बनाना होता है जिसमें पूरा ऑरेंज कलर हो, येलो कलर हो, तो रोटेशन इसमें पॉसिबल है जैसे उसमें पॉसिबल होता है। अब क्या होता है, रोटेशन पॉसिबल होने की वजह से दो तरीके के स्ट्रक्चर्स होते हैं। एक स्ट्रक्चर तो ऐसा होता है, कन्फॉर्मर्स या रोटामर्स उसी को कहते हैं, या कॉन्फॉर्मेशन उसी को कहते हैं, कि जो भी कार्बन सिंगल बॉन्ड से, सिग्मा बॉन्ड से दूसरे कार्बन से अटैच्ड है और उसके हर तरफ सिग्मा बॉन्ड ही है बस, तो यहाँ पे इस सिंगल बॉन्ड के अक्रॉस, कार्बन कार्बन के सिंगल बॉन्ड के अक्रॉस रोटेशन पॉसिबल है, इसलिए डिफरेंट डिफरेंट थ्री डी स्ट्रक्चर्स में ये लोग सर्वाइव कर पाते हैं, and that is known as conformations, conformers और रोटामर्स। ठीक, अब इसके आगे बात करते हैं। जो ये रोटेशन पॉसिबल है, मतलब मैंने कहा कि ये एक दूसरे पे रोटेट कर जाएंगे, तो रोटेट करेंगे तो डेफिनेट सी बात है कि टॉर्शन आएगा दोनों में। टॉर्शन क्या होता है भाई, एक लेवल तक ही तो रोटेट कर सकते हो, समझ में आ रहा है? टॉर्शन का मतलब मुड़ाव, खिंचाव आएगा। डेफिनेट सी बात है, जब आप, जब आप कभी आपने, अगर आपने आ, कपड़े धुले हो अगर, तो जब आप कपड़े निचोड़ते हो तो क्या करते हो, एक एंड को इधर खींचते हो, दूसरे एंड को ऊपर खींचते हो, जिसकी वजह से कपड़ों में टॉर्शन आता है, खिंचाव आता है और पानी निकलता है बाहर, जो एक्स्ट्रा पानी होता है कपड़ों में, है ना। तो इसकी, इसी को कहते हैं टॉर्शन। अगर आपको वो समझ में आ गया तो आपको यहाँ भी समझ में आ जाएगा कि जितना ज्यादा ये आपस में रोटेट होते रहेंगे उतना ज्यादा टॉर्शन आएगा।
दूसरी बात भैया, ये कार्बन कार्बन जो है हाइड्रोजन वगैरह के साथ लगा हुआ है, तो ये सब एक इलेक्ट्रॉन का क्लाउड ही तो है। अगर आप एटॉमिक लेवल पे देखो, हाइड्रोजन का अपना इलेक्ट्रॉन है, कार्बन का अपना है, जो दोनों शेयर करके अपना क्या कर रहे हैं, बॉन्ड्स बना रहे हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स कई बार एक दूसरे के बड़े पास होते हैं रोटेशन की वजह से, और कई बार बड़े दूर होते हैं। समझ में आ रहा है? जैसे अगर कपड़े को तुम निचोड़ोगे, एक एंड को ऊपर से निचोड़ो, नीचे वाले एंड को नीचे से निचोड़ो, लेफ्ट एंड को राइट एंड को, राइट एंड को ऊपर निचोड़ो, लेफ्ट एंड को नीचे निचोड़ो। जब तुम नीचे निचोड़ोगे तो क्या होगा, ये वाला ये वाला पार्ट नीचे की तरफ जाएगा, ये वाला पार्ट ऊपर की तरफ जाएगा, तो इन दोनों में मैक्सिमम डिस्टेंस होगी। लेकिन कई बार तुम लोग कपड़े ऐसे भी निचोड़ सकते हो कि दोनों पार्ट ऊपर ऊपर रखो, इस टाइम पे इन दोनों में मिनिमम डिस्टेंस होगी। सेम वही काम होता है कॉन्फॉर्मर्स में। कॉन्फॉर्मर्स में जब आप ऐसे रखोगे कि दोनों एक दूसरे के बड़े पास हों, तो उसको बोलते हैं हम लोग इक्लिप्स्ड कॉन्फॉर्मर। बात समझ में आ रही है? इक्लिप्स्ड अरेंजमेंट क्यों इक्लिप्स्ड बोलते हैं? देखो जरा, दोनों एक दूसरे के कितने पास है, दोनों एक दूसरे के कितने पास है, मतलब हाइड्रोजन वाले इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स एक दूसरे के बड़े पास हैं, जिसकी वजह से इसमें रिपल्शन क्या होगा, मैक्सिमम रिपल्शन होगा, मैक्सिमम रिपल्शन होगा। जबकि स्टैगर्ड कॉन्फॉर्मेशन क्या है, स्टैगर्ड में ऐसा है कि सब अपनी अपनी जगह ले लो और दूसरा वाला भी इनसे दूर रहे, तो इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड यहाँ, इसका यहाँ, इसका यहाँ, इसका यहाँ, इसका यहाँ, इसका यहाँ, सब में थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस है। तो जब इलेक्ट्रॉन क्लाउड में प्रॉपर डिस्टेंस होगा तो रिपल्शन नहीं हो पाएगा, इसीलिए स्टैगर्ड वाला ज्यादा स्टेबल होता है as compare to eclipsed conformer. ठीक है, यही यहाँ पे लिखा गया है। क्या लिखा गया है? इक्लिप्स्ड का मतलब होता है जब सारे हाइड्रोजन एटम एक दूसरे के इतने पास हैं कि उसमें इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन हो, और स्टैगर्ड का मतलब रहता है कि सारे हाइड्रोजन एटम एक दूसरे से बड़े दूर दूर हैं, स्टेबल हैं। ठीक, अब आप दो तरीके से इनको रिप्रेजेंट कर सकते हो थ्री डी में। एक एक आपका सौ हॉर्स प्रेजेंटेशन होता है जिसमें आप देखो, आप कैसे देख रहे हो, ऊपर से देख रहे हो किसी कंपाउंड को, तो ये स्टिक के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है कि कोई कंपाउंड थ्री डी कैसा दिखता होगा। ठीक, तो इक्लिप्स्ड का मतलब क्या है कि ये आपस में एकदम एक दूसरे के पास चिपके हुए हैं। देखो जरा ध्यान से, अगर तुम इस वाले पॉइंट को उठा के इसके ऊपर चिपका के देखो तो देखोगे कि हाइड्रोजन एकदम पास पास है। सेम वही चीज तो चिपका के इन्होंने कर दिया। बात समझ में आ रही? न्यूमन ने कुछ नहीं किया है, सौ हॉर्स का जो है ना उसी को इन्होंने उठा के इसके ऊपर चिपका के दिखा दिया है सामने से। अभी हम ऊपर से देख रहे हैं इसलिए ऐसा दिख रहा है, सामने से देखोगे तो क्या दिखेगा कि एक है उसके पीछे दूसरा वाला चिपका हुआ है। सामने से देखोगे तो स्टैगर्ड में क्या दिखेगा कि एक है लेकिन उसके से थोड़ा सा दूर आपका दूसरा वाला है। ठीक है, अब स्टैगर्ड कॉन्फॉर्मेशन ज्यादा स्टेबल क्यों है? इसीलिए है क्योंकि उसमें मिनिमम रिपल्सिव फोर्स होता है, मिनिमम एनर्जी होती है, मैक्सिमम स्टेबिलिटी होती है। ठीक, ये आपको बताता है कि कौन ज्यादा स्टेबल है और क्यों है, एआर में पूछा जाता है। दूसरी चीज टॉर्शन। टॉर्शन की बात करें तो स्टैगर्ड वाले में ना टॉर्शन यानी खिंचाव सबसे कम रहता है, स्टिक इक्लिप्स्ड वाले में सबसे ज्यादा रहता है, इसलिए वो भी अनस्टेबल है। ठीक है, तो मिनिमम टॉर्शनल फोर्सेस होते हैं, मैक्सिमम आपका स्टेबिलिटी होती है स्टैगर्ड में, ये आपको इतने से याद रखना है। उसके बाद आप डबल बॉन्ड का जरा एल्कीन की बात करते हैं, तो that is all for alkane, है ना। खुश मत हो ना, अभी इसमें दो तीन पार्ट पढ़ने हैं, एल्केन पढ़ लिया, एल्कीन पढ़ेंगे, एल्काइन पढ़ेंगे। ठीक है, एल्कीन की बात करते हैं तो आपको पता है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है मतलब इसके पास एक डबल बॉन्ड होगा, और इसका जनरल फॉर्मूला हमने पढ़ लिया था कि सीएन क्या होगा, C N एच टू एन, है ना। ये ऐसे आप इसका नाम करोगे। अब मजे की बात यह है कि जरा ध्यान देना कि ये जो डबल बॉन्ड है ना कार्बन कार्बन के बीच में, ये क्या है? ये छत पे सजाया हुआ एक्स्ट्रा पैसा है, ठीक है, जिसको कोई भी आके चुरा के लेके जा सकता है। सेम वही बात है एल्कीन में कि सिग्मा बॉन्ड तो बड़े स्ट्रांग है क्योंकि वो प्रॉपर ओवरलैप से बने। जरा ध्यान से देखो, ये सिग्मा बॉन्ड देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, जो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है वो प्रॉपर ओवरलैप से बन रहा है, मतलब एक के ऊपर एक ओवरलैप हो रहा है, दोनों इलेक्ट्रॉन्स एक स्ट्रेट स्ट्रॉन्ग चेन बना रहे हैं। जब पाई बॉन्ड बनता है तो पाई बॉन्ड इतना स्टेबल नहीं होता क्योंकि इसमें प्रॉपर ओवरलैप नहीं होता, बस बगल बगल में अट्रैक्शन रहता है। तो पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऊपर नीचे मंडराता रहता है सिग्मा के, इसीलिए अगर कोई इस पर रिएक्शन करने आएगा तो ये ऊपर से बड़ी आसानी से इन इलेक्ट्रॉन्स को बहका सकता है और अपने साथ अटैक करवा सकता है। That is very very important कि क्या रीजन है कि एल्कीन्स थोड़े रिएक्टिव हैं, एल्कीन्स इतने नहीं है। ठीक, पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन क्लाउड इतना रिएक्टिव होता ही होता है, सिग्मा बॉन्ड ज्यादा स्टेबल होता है, पाई बॉन्ड उतना स्टेबल नहीं होता है। ठीक, इतनी चीजें समझ में आ गई। ये सेम कंसेप्ट अगर मैं आपको एक और तरीके से समझाऊं कॉमन लैंग्वेज में, तो जो जिम वाले लोग हैं जिनको जिम बड़ी पसंद है और उनको बॉडी चाहिए बिल्कुल बॉडी बिल्डर की तरह, आजकल के यंगस्टर्स का तो मैक्सिमम मैं कह दूं सबसे बड़ा एम है ये। तो कई बार क्या करते हैं जिम ट्रेनीज या जिन आप उनको देखते हो ना मॉडल्स वगैरह को, वो अपने सिक्स पैक ऐप बनाने के लिए स्टीरॉइड्स का यूज करते हैं, स्टीरॉइड्स का यूज करते हैं। तो उनकी बॉडी दिखती है कि ओ माय गॉड कितने ज्यादा स्ट्रांग होंगे, एकदम नेल बॉडी है इनकी। अल्टीमेटली स्टीरॉइड वही काम करता है जो पाई बॉन्ड करता है। दिखता बहुत भयंकर है कि दो बॉन्ड तीन बॉन्ड सबसे ज्यादा स्ट्रांग होगा डबल और ट्रिपल बॉन्ड, हाँ, बस वो दिखने का खेल है, ठीक है। स्टीरॉइड्स जैसे आपकी बॉडी को वीक कर देते हैं, आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को बिल्कुल खत्म कर देते हैं, ठीक है, अगर आप ज्यादा लेते हैं स्टीरॉइड्स तो। स्टीरॉइड्स का यूज मेडिसिन में बहुत ज्यादा किया जाता है, बट मेडिसिन में एक कंट्रोल लेवल पे किया जाता है। डॉक्टर को पता होता है कि कितना स्टीरॉइड देना है, कब देना है, कब उसको टेपर करना है, इनको नहीं पता होता। जिम ट्रेनीज अपने आप को सबसे महान डॉक्टर समझते हैं, उनको लगता है स्टीरॉइड पे स्टीरॉइड दो, बढ़िया एकदम टेस्टोस्टेरोन बढ़ेगा तो डेफिनेट सी बात है कि मसल मास बढ़ेगा, और उसके चक्कर में बॉडी तो दिखती अच्छी है बट वो बहुत वीक हो जाते हैं। तो जो एक्टर्स होते हैं जो स्टीरॉइड्स लेते हैं वो जनरली वीक क्यों हो जाते हैं ओल्ड एज में? बहुत ज्यादा वीक इसलिए हो जाते हैं क्योंकि स्टीरॉइड उनकी बॉडी तो मेंटेन रखता है बट अंदर का उनके बोन्स को क्या करता है, बोन्स को हॉलो कर देता है, साथ में इम्यूनिटी गिरा देता है, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको पता रहनी चाहिए। अब आते हैं आइसोमेरिज्म पे। तो आइसोमेरिज्म हमने पहले ही बताया, सेम फॉर्मूला हो, प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो। स्ट्रक्चरल आइसोमर आपको पता ही है कि जो स्ट्रक्चर में डिफरेंट हो जाए, जैसे ब्यूटीन ये भी है, ब्यूटीन ये भी है, लेकिन इसके पहले पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, इसके दूसरे पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, तो हो गया ना स्ट्रक्चरल आइसोमर।
उसके साथ साथ जरा तीसरा वाला देखो, अभी ये क्या हो गया है, ये प्रोपीन वन ईन हो गया, क्यों? चार कार्बन अभी भी इसमें है, फॉर्मूला अभी भी सेम आएगा, बट है क्या, पेरेंट कार्बन की चेन ही छोटी कर दी है इन्होंने, तो ये क्या हो गया आपका, ये चेन आइसोमर हो गया कि भैया जो चेन थी उसी को छोटा कर दिया, तो चेन आइसोमर हो जाएगा। अब इसके साथ अगर आप दूसरे को कंपेयर करेंगे ना, अगर आप इसके साथ कंपेयर करोगे इन दोनों को, तो इसमें तो position of double bond change हुई है, तो इनका हो जाएगा पोजिशनल आइसोमर। देखो आइसोमर के बारे में हमने जीओसी में पढ़ा रखा है और ऑप्टिकल आइसोमरिज्म के बारे में हेलो एल्केन में पढ़ा रखा है, आप वो लेक्चर जरूर देखना, ठीक है। तो पोजीशन का मतलब है कि जो फंक्शनल ग्रुप है, अगर यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप डबल बॉन्ड है तो एक बार उसको सेकंड पोजीशन पे रखा है, दूसरी बार उसको थर्ड, एक बार उसको सेकंड पे रख दिया और दूसरी बार उन्होंने क्या किया, सेकंड से उठा के थर्ड पे शिफ्ट किया है, ठीक है। तो ये चीजें आपको थोड़ी सी डिफर करेंगी, फाइन। अब आते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म पे। ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म का मतलब है कि भैया अब बताओ कि तुम्हारा जो टू डी स्ट्रक्चर है, थ्री डी स्ट्रक्चर है, उस हिसाब से अगर कोई बॉन्ड का कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट है, कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट का मतलब अभी आपको पेपर पे लिखा हुआ ये एकदम सही लगेगा, लेकिन थ्री डी स्ट्रक्चर में हो सकता है ना कि उसकी कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट हो। बात समझ में आ रही है? तो कई बार क्या होता है टू डी स्ट्रक्चर्स में अगर आप बात करो, अगर दोनों functional group carbon carbon double bond के एक साइड लगे हैं तो इसको बोलते हैं सिस आइसोमर्स। अगर दोनों functional group carbon carbon double bond के ऐसे लगे हैं, डायगोनल लगे हैं, तो इसको बोलते हैं ट्रांस आइसोमर्स, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है सिस ट्रांस। सिस का मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के एक ही साइड लगा हुआ है दोनों ग्रुप, तो सिस, अलग अलग लगे हैं तो ट्रांस, ठीक। इसको बोलते हैं स्टीरियोमर्स, ठीक है। क्यों क्यों? क्योंकि डिफरेंट ज्योमेट्री हो गई है इनकी स्पेस में। जो आप स्पेस की बात कर रहे हो उसमें ज्योमेट्री डिफरेंट हो गई ना, एक दोनों से, दोनों एक ही साइड लगे हुए हैं, एक दोनों एकदम ऑपोजिट ऑपोजिट लगे हुए हैं। अब इसका फर्क क्या पड़ेगा, ध्यान देना। सिस वाला जो होता है, they would have same geometry if atom और group can be rotated but it is not, ठीक। अब आप इसको कॉन्फॉर्मर्स क्यों नहीं कह सकते? कॉन्फॉर्मर्स इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि कॉन्फॉर्मर्स कहने के लिए single single carbon carbon bond होना चाहिए जिसके अराउंड रोटेशन पॉसिबल हो। अब आप चाहेंगे ना तो आप ये कह सकते हो कि मैम इसको एक बार ऐसे रोटेट करा दे तो कॉन्फॉर्मर नहीं बन जाएगा। मैं कहूँगी बहुत बढ़िया सवाल है बेटा, लेकिन जरा ध्यान दो, यहाँ पे सिंगल नहीं डबल बॉन्ड है। डबल बॉन्ड के अलोंग आपका रोटेशन पॉसिबल नहीं होता फ्रीली। सिंगल बॉन्ड के अराउंड इसलिए पॉसिबल है ना, जरा ध्यान से देखना, सिंगल ऐसे बॉन्ड है, दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हो रहे हैं, तो ये इस पे रोटेट कर सकता है, ये इस पे रोटेट कर सकता है। डबल बॉन्ड में क्या है कि ऊपर और नीचे रिस्ट्रिक्शंस हैं, इसके अलोंग रोटेशन नहीं हो सकता, इसलिए ये कॉन्फॉर्मर्स नहीं स्टीरियोमर्स कहे जाते हैं, ठीक, क्योंकि इनकी ज्योमेट्री डिफरेंट है। देखने में बस लग रहा है कि इसको अगर ऐसे पलट दें तो सेम हो जाएगा, बट वो पलट ही तो नहीं पाएगा ना। जैसे तुम पढ़ लो तो सिलेक्शन हो जाए, बट तुम पढ़ ही तो नहीं पा रहे हो ना, ठीक है, ये चीजें होती हैं। अब सिस और ट्रांस की बात करते हैं तो सिस आइसोमर ज्यादा पोलर होता है ट्रांस से। अब आप पूछोगे मैम ऐसा क्यों? देखो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन इसको देगा, ये भी इलेक्ट्रॉन इसको देगा, तो एक जो नेट डाइपोल मोमेंट आएगा वो नीचे की तरफ आएगा। यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन इसको दे रहा होगा, इधर से फेंक रहा होगा सी एच थ्री, और ये इधर से फेंक रहा होगा, तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो नेट डाइपोल मोमेंट ट्रांस में नहीं आता, क्योंकि ट्रांस में कोई भी ग्रुप ऑपोजिट में लगा होता है डायगनली, तो वो नहीं आता, ठीक। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ट्रांस का डाइपोल मोमेंट जीरो होता है, नॉन पोलर होते हैं वो। जैसे मैंने आपको बताया सिस करोगे तो एक नेट डाइपोल मोमेंट बनेगा, ट्रांस करोगे तो नहीं बनेगा। मेल्टिंग पॉइंट ट्रांस का ज्यादा होता है। अब आप बोलोगे मैम क्यों? बेटा अगर कोई चीज एकदम डायगनली एक दूसरे के ऑपोजिट है तो फिट ज्यादा अच्छे से होंगी। जब आप मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स पढ़ोगे ना सॉलिड स्टेट में, तो ये बड़े आसानी से एक दूसरे पे फिट होते जाएंगे। जैसे एक ये कंपाउंड है, फिर दूसरा ऐसे, फिर तीसरा ऐसे, तो फिटिंग इनकी बड़ी प्रॉपर होगी, इसलिए इनका मेल्टिंग पॉइंट सॉलिड स्टेट में बढ़ जाता है। अब ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? इंपॉर्टेंट ये है कि एक कार, दो कार्बन होना चाहिए जिसके अलोंग डबल बॉन्ड हो, साथ में कम से कम दोनों पे एक एक फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए। जैसे दो कार्बन है, दोनों के अलोंग क्या है, एक एक फंक्शनल ग्रुप सेम है, एक के पास वाई है, एक के पास जेड है, बट एक एक तो सेम है ना, एक्स एक्स तो है सेम। अगर ये बोल दो, अब ये बोल दो कि इसमें पॉसिबल है क्या, तो इसमें आप पॉसिबल है, बट ये जो है ना, ये ये किस तरीके से पॉसिबल है मैं आपको समझाती हूँ। जैसे यहाँ पे देखो दो दो आपके हैं, दो दो ग्रुप्स हैं, ठीक। ये वाले एल्कीन्स आपके एग्जाम में इतने ज्यादा नहीं पूछे जाएंगे, ये वाले ज्यादा पूछे जाएंगे, ठीक है। कैसे ज्यादा पूछे जाएंगे? क्योंकि पहला बेसिक आपको फंडा क्लियर होना चाहिए सिस ट्रांस बनाने के लिए कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और उसके साथ साथ आपके दो अलग अलग ग्रुप्स प्रेजेंट होने चाहिए, कम से कम एक ग्रुप तो दोनों में कॉमन होना चाहिए, ठीक है, एक ग्रुप कॉमन होना चाहिए, फाइन। अब आते हैं नेक्स्ट आते हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई कंपाउंड है जिसमें कि सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म पॉसिबल है कि नहीं। पहला वाला कंपाउंड देखो, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है मैम, लेकिन इधर क्या है, दो सी एच थ्री ग्रुप है, इधर क्या है, एक एच है, एक सी एच टू है, तो इस पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैंने क्या बोला, मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के बगल में दोनों कार्बन पे एक ग्रुप तो सेम हो, तो इसमें पॉसिबल नहीं है। इसमें आओ, इसमें भी पॉसिबल नहीं है, दोनों हाइड्रोजन लगा है, दोनों बी आर लगा हुआ है, नहीं, हाँ ठीक है, इसमें भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि इस पे दोनों पे हाइड्रोजन है, इस पे दोनों पे बी आर है। मैंने कहा दोनों कार्बन पे एक एक तो सेम होना चाहिए, इसका मतलब ये थोड़ी कि दोनों तरफ एक ही चिपका दोगे। यहाँ पे पॉसिबल है क्या? हाँ मैम इस पे पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि एक तरफ इसमें भी हाइड्रोजन है, इसमें भी हाइड्रोजन है, इस पे क्या है, एक तरफ बेंजीन रिंग है, दूसरी तरफ मिथाइल है, कम से कम एक एक हाइड्रोजन तो सेम है, इसलिए थर्ड पे पॉसिबल है। फोर्थ पे देखिए जरा, फोर्थ पे क्या है, एक एक group C H three C H three दोनों कार्बन पे कॉमन है, भले हाइड्रोजन और क्लोराइड अलग ही क्यों ना है, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखना है सिस ट्रांस के लिए। प्रिपरेशन कैसे करते हैं, जैसे यहाँ पे एल्कीन होता है, एल्कीन को कैसे, एल्कीन पे अगर हम हाइड्रोजन ऐड कराते थे तो एल्केन बनता था, वैसे ही ट्रिपल बॉन्ड पे अगर हाइड्रोजन ऐड करा दोगे तो डबल बॉन्ड बन जाएगा। इसमें दो तरीके की पॉसिबिलिटी है, सिस बन सकता है, ट्रांस बन सकता है, ठीक है। तो निकल, पैलेडियम, प्लैटिनम, इसी को हम अगर ऐड कराएंगे तो इससे होगा। दूसरी बात, एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड इस तरीके से दिया हुआ है, इसका क्या करो, डीहाइड्रोहैलोजिनेशन करवा दो, जो वहां पे एक्चुअली उस चैप्टर में कवर्ड है आपके हेल, अ, कौन सा चैप्टर था वो, हेलो एल्केन्स एंड हेलो अरीन्स।
उसमें क्या है, अगर आप अल्कोहलिक KOH के प्रेजेंस में करवाओगे तो अल्कोहलिक KOH का काम होता है कि भैया वो हाइड्रोजन निकालता है, ठीक, वो डिहाइड्रेट करवाता है लोगों को। अगर OH होता तो OH के साथ हाइड्रोजन निकालता, नहीं है तो दो हाइड्रोजन निकाल देगा। क्या है यहाँ पे, एक अल्फा कार्बन है, एक बीटा कार्बन है, तो जिस कार्बन से हाइड्रोजन निकलेगा उसके बगल वाले कार्बन से भी एक ग्रुप निकलता है बीटा कार्बन से, इसीलिए इसको बोलते हैं बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन। क्या बोलते हैं? Beta elimination reaction. ये अल्कोहलिक KOH क्या करता है, H प्लस यहाँ से निकाल लेगा, H प्लस यहाँ से निकालेगा तो C माइनस बचेगा, और ये C माइनस को पूरा करने के लिए ये H प्लस निकल जाता है और बगल में बन जाता है डबल बॉन्ड। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है कि जहां पे ग्रुप्स लगे उनको निकाल के डबल बॉन्ड चिपकाना है बस। विनाइलिक डाइहेलाइड्स, विनाइलिक डाइहेलाइड्स बड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम है। विनाइलिक डाइहेलाइड्स का मतलब होता है कि दोनों एडजेसेंट कार्बन पे एक जैसे हैलो एल्केन लगे हैं, उसको बोलते हैं विनाइलिक डाइहेलाइड्स। मतलब एक कार्बन के सिंगल चेन है, इसके दोनों साइड पे ब्रोमीन अगर चिपका है तो that is called vinylic dihalides. इनको अगर आप डीहाइड्रोजनेशन करवा दोगे, मतलब दोनों हाइड्रोजन निकाल के फेंक दोगे बाहर, तो बनेगा एल्कीन। ठीक है, बन जाएगा एल्कीन। तो that is also very very important that you need to know. अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात है भैया, अल्कोहल के एसिड डिहाइड्रेशन से, अल्कोहल जो है उसको डिहाइड्रेट करवा दो, जैसे एल्केन को करवा रहे हो वैसे अल्कोहल को करवा दो, तो फिर से कोई स्ट्रॉन्ग एसिड लो जिसके प्रेजेंस में हीट करो, फिर से वही होगा, यहाँ से H माइनस निकलेगा, C प्लस बनेगा, ये बगल वाले कार्बन से हाइड्रोजन छीनेगा और दोनों के बीच में पॉजिटिव चार्ज चिपक जाएगा। तो डीहाइड्रोजनेशन का एक ही कंसेप्ट है कि अल्फा कार्बन के बगल वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकालो, दोनों के बीच में डबल बॉन्ड चिपकाओ, सिंपल। अब एल्कीन्स पे आते हैं। एल्कीन्स की जो प्रॉपर्टीज होती हैं आइसोमेरिज्म और पोलर नेचर में डिफरेंट होती हैं, ठीक है, बाकी मैक्सिमम चीजों में वो एल्केन के बराबर होता है। ठीक, स्ट्रेट चेन एल्कीन का ज्यादा अच्छा बॉइलिंग पॉइंट होता है रादर देन कि आप ब्रांच्ड एल्कीन्स की बात करो, क्योंकि ब्रांचिंग से सरफेस एरिया कम हो जाता है ना। स्ट्रेट चेन में क्या है, सरफेस एरिया भी ज्यादा है तो मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से उनका ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट या आप कह लो मेल्टिंग पॉइंट्स हो सकते हैं। अब आते हैं कि भैया कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से हो सकता है या एडिशन प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। एडिशन क्यों, डबल बॉन्ड ऊपर बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स जो कि बड़े रिएक्टिव हैं, खुद के ऊपर कुछ भी ऐड कराने के लिए, सैचुरेटेड होने के लिए, तो अगर आप उसमें हाइड्रोजन ऐड कराओगे तो उसको हम क्या कह देंगे, एडिशन ऑफ डाईहाइड्रोजन। अगर आप उस पर हैलोजन ऐड कराओगे तो क्या बन जाएगा, हैलो एल्केन बनेगा। जैसे यहाँ पे देखो हैलोजन ऐड करा रहे हो, दोनों तरफ हैलोजन चिपक गया, यही है आपका क्या, विनाइलिक डाइहेलाइड्स। विनाइलिक का मतलब है दोनों एडजेसेंट कार्बन पे एक एक आपका हैलोजन चिपका हुआ है। ठीक, अगर आप इसमें अगर आप इसमें हाइड्रोजन हेलाइड ऐड कराओगे, मतलब दो Br के बजाय क्या करा दो, HBr ऐड करा दो, तो एक जगह H चिपकेगा, दूसरी जगह Br चिपकेगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये हमने हैलो एल्केन्स में पढ़ रखा है, इसीलिए मैं आपको बार बार कह रही हूँ this chapter is totally the repetition which you have already studied. ठीक, अगर सिमेट्रिकल एल्कीन है, मतलब दोनों तरफ डबल बॉन्ड के सेम माहौल है, तो कोई दिक्कत नहीं, कहीं H चिपकाओ कहीं Br चिपकाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर एसिमेट्रिकल एल्कीन है तो यहाँ पे आता है मार्कोनिकॉफ रूल, जहां जिसपे आता है एग्जामिनर्स का दिल।
मार्कोनिकॉफ रूल को बड़े डिटेल में हमने हेलो एल्केन में कवर कर रखा है, फिर से यहाँ बता देते हैं, बट आई से कि आप उस चैप्टर को भी देखना ताकि आपको वहां पे क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगी इस पे, ठीक है, जो नीट के पीवाईक्यूज आए हुए हैं। कभी भी अगर सिमेट्रिकल है तो कोई बात नहीं, आप कहीं पे कुछ भी चिपकाओ, लेकिन जहां अनसिमेट्रिकल हो जाता है, मतलब मान लो तीन कार्बन का है, वन टू थ्री, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, तो अब यहाँ पे कौन से, जैसे मान लो वन टू थ्री, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ठीक है, ये सी एच थ्री है, ये आपका एच है, ये सी एच टू है। अब इस पे मुझे एच बी आर चिपकाना है, इस पे मुझे एच बी आर चिपकाना है, ठीक है, मैं आपको समझाती हूँ नेक्स्ट पेज पे। Let's have a page here so that you can understand the concepts very well, ठीक है। जैसे मान लो सी एच थ्री है, सी एच है, सी एच टू है, इस पे मुझे एच बी आर चिपकाना है, तो बड़ी डेफिनेट सी बात है कि ऐसा तो नहीं कहीं पे भी चिपका दोगे, क्यों? क्योंकि ये सिमेट्रिकल नहीं है ना, डबल बॉन्ड के एक साइड क्या है, एक दूसरा ग्रुप लगा है, एक यहाँ पे दोनों हाइड्रोजन लगा है, यहाँ पे तो एक ही हाइड्रोजन लगा है, तो सिमेट्रिकल तो नहीं है, कहीं से भी बराबर तो नहीं दिख रहे। तो अब यहाँ पे जो डबल बॉन्ड टूटेगा वो क्या आएगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से ये भी होता है, ठीक है, सॉरी कार्बोकैटायन बनता है। तो मैंने आपको बार बार बताया फ्री रेडिकल और कार्बोकैटायन एक ही तरीके से काम करता है। होगा क्या, ये डबल बॉन्ड जब टूटेगा तो एक तरफ आएगा पॉजिटिव चार्ज, एक तरफ आएगा नेगेटिव चार्ज। अब आप मुझसे ये क्वेश्चन कर सकते हो कि मैम ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि ऐसा वाला कंपाउंड बन जाए, ऐसा क्यों नहीं हुआ? ऐसा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जो यहाँ पे प्राइमरी, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा वो प्राइमरी कार्बोकैटायन बनाएगा, और अगर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आया तो ये सेकेंडरी बनेगा, इधर से भी इसको कोई सपोर्ट करेगा, इधर से भी कोई इसको सपोर्ट करेगा, जबकि इधर से सिर्फ एक ही साइड से सपोर्ट मिलेगा। तो सेकेंडरी वाला कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है, इसलिए ये आपका बनेगा इंटरमीडिएट। और जब ये इंटरमीडिएट बनेगा तो एच बी आर कैसे टूटता है, H plus B R minus, तो जहां पे प्लस आएगा वहां पे ब्रोमीन चिपक जाएगा, जहां पे माइनस आएगा वहां पे एच चिपक जाएगा, इसलिए मेजर प्रोडक्ट आपका क्या बन जाएगा, ऐसे बनेगा आपका मेजर प्रोडक्ट। जहां स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा वहां पे बी आर की रिएक्शन होगी, ठीक है। वो यही समझाना चाह रहे हैं कि बने बन तो दोनों सकते हैं, मतलब बी आर यहाँ पे भी चिपक सकता है, लास्ट में भी चिपक सकता है, बट ये वाला माइनर बनेगा। क्यों माइनर बनेगा? डेफिनेट सी बात है, क्योंकि वो आपका लेस स्टेबल कार्बोकैटायन है, ठीक। मार्कोनिकॉफ रूल यही कहता है, यही देखो यहाँ पे लिखाया भी है इन्होंने। तो जितना अगर मैंने आपको समझाया समझ में आ गया कि सेकेंडरी कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होता है प्राइमरी से, इसलिए सेकेंडरी वाला ज्यादा बनेगा, फाइन। अब आते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ पे। अगर यही रिएक्शन एसिमेट्रिकल एल्कीन्स को तुम एचबीआर के साथ रिएक्ट करवा रहे हो या किसी भी हेलो एल्केन के साथ रिएक्ट करवा रहे हो, अब ये चीज तो तुमने पढ़ रखी है ना कि एच आई सबसे पहले रिएक्ट करेगा, फिर एचबीआर, फिर एचसीएल, क्योंकि एचसीएल सबसे स्टेबल होता है, फिर एचएफ सबसे स्टेबल होता है, तो जिसमें आयोडीन जो है वो सबसे बड़ा है और आसानी से तोड़ के भागेगा, ठीक है। तो ये चीजें आपको मैंने हेलो एल्केन में पढ़ा रखी है, तो ये वाला ऑर्डर भी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये हेलो एल्केन में भी पूछा जाता है, यहाँ पे भी पूछा जाता है। अब आते हैं इस पे। एंटी मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है? कहता है कि तुम कह रहे थे सेकेंडरी कार्बोकैटायन सबसे स्टेबल है इसलिए उसका मेजर प्रोडक्ट बनेगा। हम कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। अगर परऑक्साइड की प्रेजेंस में तुम तोड़ोगे, परऑक्साइड की प्रेजेंस में तुम तोड़ोगे, इसी को बोलते हैं खाराश इफेक्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जहां पे आपका एग्जामिनर का दिल आएगा, इसको बोलते हैं खाराश इफेक्ट। खाराश इफेक्ट क्या है?
जैसे ही कोई एसिमेट्रिकल एल्कीन है जिसपे कि आपको एक हेलो एल्केन मतलब हैलाइड का रिएक्शन कराना है, अगर आप उसके प्रेजेंस में परऑक्साइड डाल दोगे तो परऑक्साइड काम खराब करता है। क्या काम खराब करता है? फ्री रेडिकल्स बनाता है। फ्री रेडिकल बनाता है होमोलिसिस की वजह से। तो जो फ्री रेडिकल बनेगा फिर वो तोड़ेगा, ठीक। जैसे यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो इसको दो तरीके से तोड़ा जाता है, एक यहाँ पे पॉजिटिव, एक यहाँ पे डबल, यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आ जाए, दोनों तरफ आएगा। बीआर कहाँ पे रिएक्ट करेगा? बीआर वहाँ पे रिएक्ट करेगा जहाँ पे मैंने क्या बोला, ये बिल्कुल कार्बोकैटायन की तरह फर्क करता है। यहाँ पे एक फ्री रेडिकल बना, यहाँ पे एक फ्री रेडिकल बना, दोनों जगह बनेगा, यहाँ पे भी यहाँ पे भी। बीआर कहाँ अटैक करेगा? बीआर वहाँ अटैक करेगा जो ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक। क्यों, क्यों ऐसा होगा? बीआर अगर इस पे अटैक कर दिया तो जो सेकेंडरी, सेकेंडरी बनेगा ना फ्री रेडिकल, वो ज्यादा स्टेबल होगा, इसलिए बीआर क्या करेगा, साइड से अटैक करेगा। अगर बीआर ने यहाँ अटैक कर दिया तो ये जो फ्री रेडिकल बचा रह जाएगा ये कैसा बचेगा, प्राइमरी। प्राइमरी वाला कम स्टेबल होता है, इसीलिए बीआर क्या करेगा, ऐसी जगह रिएक्ट करेगा ताकि जो आपका बच जाए एक फ्री रेडिकल, क्योंकि बीआर भी तो फ्री रेडिकल के फॉर्म में है, ये कहीं पे भी चिपक सकता है, लेकिन ये अपने चिपकने के बाद सोचेगा कि मैं जिस कंपाउंड के साथ चिपक रहा हूँ वो भी तो स्टेबल होना चाहिए, तो अगर ये मैं चिपक गया और मेरे चिपकने के बाद सेकेंडरी बन रहा है तो वो ज्यादा स्टेबल है, ठीक। इसीलिए क्या है आपका हमेशा मार्कोनिकॉफ के उल्टा रिजल्ट आता है आपका एंटी मार्कोनिकॉफ में। पहचानते कैसे हैं? कभी भी अगर एचबीआर का रिएक्शन पेरोक्साइड के प्रेजेंस में हो तो मार्कोनिकॉफ रूल का उल्टा वाला बना देना, मतलब जो माइनर वहाँ पे बन रहा था वो यहाँ पे मेजर बन जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान देनी है, ये यहाँ पे आप कर सकते हैं, फाइन। उसके बाद आता है आपका सल्फ्यूरिक एसिड का एडिशन किसी भी एल्कीन पे। अब एल्कीन पे बेटा तुम कुछ भी ऐड करवाओ, अगर कार्बोकैटायन या फ्री रेडिकल बन रहा है तो हमेशा मार्कोनिकॉफ लगेगा जब तक कि पेरोक्साइड नहीं आ जाता। पेरोक्साइड आएगा तो एंटी मार्कोनिकॉफ लगा देना। वही चीज यहाँ पे तोड़ोगे, कहीं पे एक आपका क्या करोगे, सल्फेट ग्रुप चिपका दोगे और दूसरी जगह हाइड्रोजन चिपका दोगे, मतलब सिंपल एडिशन करवाओगे जैसे अभी तक आप करवाते आ रहे हो। पानी चिपकाना है, फिर से वही काम कि क्या करोगे, पानी को डालोगे in presence of few drops of sulphuric acid ताकि आपका ये बॉन्ड टूटना आसान हो जाए, एक तरफ पॉजिटिव चार्ज आएगा एक तरफ नेगेटिव आ जाएगा और पानी चिपका दो, ठीक है। इसी से तो अल्कोहल्स बनाते हैं ना, अगर आप पढ़ोगे अल्कोहल का प्रिपरेशन अल्कोहल वाले चैप्टर में, तो एल्कीन्स पे वाटर ऐड करा के in presence of concentrated few drops of H two S O four हम लोग बनाते थे अल्कोहल। ऑक्सीडेशन करवा दो भाई, डबल बॉन्ड का जब ऑक्सीडेशन कराओगे तो अल्कोहल तो बनेगा ही बनेगा, डबल बॉन्ड का ऑक्सीडेशन कराओगे डायल, डायोल्स बनते हैं, डायोल्स का मतलब दोनों OH यहीं चिपक जाते हैं आसपास, तो इनको हम लोग बोलते हैं डायोल्स। सबसे मजेदार और एग्जामिनर के दिल वाला question that is ozonolysis. Ozonolysis बड़ा इंपॉर्टेंट है, पूछा बहुत जाता है। ओजोनोलिसिस आना आपके लिए मस्ट टू नो वाले फैक्ट है ये, ठीक। अब ओजोनोलिसिस की बात करते हैं। ओजोनोलिसिस पहली बात तो एल्कीन्स पे होता है, तो कैसे होता है, सिंपल मैं एक ट्रिक बता रही हूँ, अभी राम कहानी आपको समझ में आ जाएगी। Ozone in presence of zinc and water is ozonolysis reagent, ठीक। जहाँ पे भी डबल बॉन्ड दिख रहा है ना वहाँ पे कुछ मत करो, डबल बॉन्ड को तोड़ो, ओ ओ चिपका दो, फिर जो भी बनेगा वो आपका प्रोडक्ट हो गया। सिंपल ये ट्रिक याद रखना है। क्या प्रोडक्ट बनेगा यहाँ पे ध्यान से देखना।
कैसे बनाना है ये ध्यान से देखना। जैसे यहाँ पे तुम ओ चिपकाओगे तो क्या बन जाएगा, वन टू, टू कार्बन का एल्डिहाइड, क्योंकि ओ एच हो गया लास्ट में, डबल बॉन्ड ओ और साइड में एच, तो एल्डिहाइड यानी इथेनल। और यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे मिथेनल बन जाएगा, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक ही कार्बन है और उस पर डबल बॉन्ड ओ चिपक जाएगा। जहाँ डबल बॉन्ड है उसको तोड़ो और डबल बॉन्ड के नीचे डबल बॉन्ड से दोनों साइड ऑक्सीजन चिपका दो, सिंपल। ओजोन इतना रिएक्टिव होता है ना, वो तुरंत क्या करता है, इसको तीनों साइड से घेर लेता है। अब जैसे ही जिंक और पानी डालोगे तो क्या होगा, पानी इसको तोड़ेगा, पानी इसको तोड़ेगा तो क्या होगा, ऊपर से अगर कार्बन का एक बॉन्ड टूटा तो ऑक्सीजन के साथ दूसरा दूसरा बॉन्ड बना लेंगे ये लोग, और ये वाला जो ऑक्सीजन निकलेगा ना ये ZnO के फॉर्म में जाके बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बनता है, आपके एल्डिहाइड्स या कीटोन्स बनते हैं ओजोनोलिसिस से एल्कीन के, वेरी इंपॉर्टेंट, उस चैप्टर में भी कवर कर रखा है, ठीक है। अब जैसे ये देखो, ये इस पे ओजोन चिपकाओगे तो क्या होगा, डबल बॉन्ड की जगह पे क्या करना है, जैसे हम देखो यहाँ पे करके बताते हैं, let's have this, double bond तोड़ना है, दोनों तरफ ओ चिपका देना है डबल बॉन्ड से, तो ये क्या बन जाएगा, वन टू थ्री, और बीच में डबल बॉन्ड ओ आ रहा है, तो हमें पता है ना कीटोन होता है जिसके कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है ओ के साथ, तो ये बन जाएगा आपका प्रोपो, ये आपका हो जाएगा propane, pro, propane two one, propane two one, या कि आपका कीटोन बन रहा है। एक साइड से ये एक ही कार्बन है तो कीटोन तो बन नहीं सकता, तो डेफिनेट सी बात है ये एल्डिहाइड बनेगा यानी फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, फॉर्मेल्डिहाइड आपका बन जाएगा। सिंपल ट्रिक याद रखोगे तो ये इतना बड़ा करने की जरूरत नहीं है कि ये जाना है, इसे जाना है, ये बनाना है, वो बनाना है, फिर तोड़ना है, नहीं, अब छोटे बच्चे नहीं हो, ट्रिक लगाना सीखो। ऑर्गेनिक का यही तो मजा है, ऑर्गेनिक, फिजिकल और फिजिक्स का यही मजा है। अगर आप ट्रिक सीख गए तो आप सब कर ले जाओगे, ठीक है। अब आते हैं पॉलीमराइजेशन पे। पॉलीमराइजेशन का क्या मतलब होता है, हायर टेम्परेचर और प्रेशर पे कैटलिस्ट की मदद से ये एल्कीन्स को आपस में जोड़ के पॉलीमर्स बनाए जा सकते हैं। जैसे बहुत सारे ये ले लो, इथीन ले लो, तो उसको ऐसे ऐसे तोड़ के आगे आगे ज्वाइन कराते जाओ तो पॉलीमर बना सकते हैं, प्लास्टिक वगैरह ऐसे ही बनते हैं, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। अब आते हैं एल्काइन पे। एल्काइन की बात करते हैं। एल्काइन का नॉमेनक्लेचर हम सबको पता है, वाई एन ई ऐड कर देते हैं एंड में, तो ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है नेमिंग कैसे करेंगे कैसे नहीं करेंगे, ये आपका एल्कीन की तरह एग्जैक्टली सेम होता है, ठीक। मजे की बात क्या है, एल्काइन में दो पाई बॉन्ड होते हैं, तो देखो दोनों बड़े रिएक्टिव हो जाएंगे क्योंकि एक ये अनस्टेबल इलेक्ट्रॉन का क्लाउड, ऊपर इसके और अनस्टेबल इलेक्ट्रॉन का क्लाउड, तो ये बड़े रिएक्टिव होते हैं। और दूसरी बात आपको एक चीज और बता दूं, एल्काइन जो है वो एल्कीन और एल्केन के कंपैरिजन में ज्यादा एसिडिक होते हैं। अब मैंने ये यहाँ पे बोल तो दिया, मुझे पता है मैक्सिमम लोग को नहीं समझ में आया होगा, इसीलिए तो मैं उसको आगे समझाऊंगी। सो स्टे पेशेंस, अभी हम आगे आते हैं, पेशेंट रहिए, आगे आते हैं। पेशेंट का मतलब ये है कि पेशेंस रखो अपने अंदर, सच में नहीं हॉस्पिटल में नहीं आने बोल रही हूँ, है ना, ये मत सोचना कि मैम हॉस्पिटल बुला रही है, अपना बिजनेस बढ़ा रही है, ऐसा कुछ नहीं है।
पेशेंस रखिए, क्योंकि यार देखो पढ़ाई और पेशेंस ही चीज होती है जिससे सिलेक्शन हो, बाकी बकैती से सिलेक्शन नहीं होता। चाहे कोई आपको कितना भी अच्छा कुछ भी पढ़ा ले, लेकिन वो एक्स्ट्रा पढ़ा रहा है तो वो आपके एग्जाम में आना नहीं है, है ना। तो ये चीजें आपको जरा ध्यान रखनी है अपने प्रिपरेशन के लिए। और अगर आप ऐसा लो फील करते हो या आपको कुछ भी डाउट्स हो तो आप डेफिनेटली इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। वहाँ पे बहुत सारे बच्चे अपने वॉइस नोट के थ्रू मैसेजेस शेयर करते हैं कि डिप्रेसिव लग रहा है, समझ नहीं आ रहा क्या करें क्या ना करें, ये वाला सब्जेक्ट प्रिपेयर नहीं है, वो वाला सब्जेक्ट प्रिपेयर नहीं है। उन सब के लिए मेरा एक बहुत सिंपल सा कहना होता है कि बच्चे पहले एग्जाम समझो तो सही। एग्जाम का मतलब ये है कि ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है उसको उतना ही पढ़ के खत्म करो ताकि क्वेश्चंस निकल पाए। इस टाइम पे अगर तुम 10-10 घंटे के लेक्चर देखोगे एक एक टॉपिक पे, you are not going to excel the exam. क्यों? क्योंकि आप एक दिन में मैक्स टू मैक्स अगर 10 घंटे का एक लेक्चर देख रहे हो तो एक टॉपिक पढ़ रहे हो तुम पूरे दिन में, और उससे भी अगर तुम्हारे नीट के पीवाईक्यू नहीं बन रहे तो तुम्हारा वो ज्ञान बर्बाद वाला है। Are you getting my point? देखो यार, टू बी वेरी ऑनेस्ट, दुनिया में इतना ज्ञान है कि तुम्हारी उम्र कम पड़ती जाएगी पढ़ते पढ़ते। आ रहे हो ना मेडिसिन में, मेडिसिन में जिंदगी भर पढ़ाई होती है, कुछ ना कुछ नया सीखना होता है, हर कोई नई किताब पढ़नी होती है, तो वो अपना शौक यहाँ पूरा कर लेना। अभी के लिए तो बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड होके टू दी पॉइंट पढ़ाई करो, ठीक है। अब आते हैं एल्काइंस पे, ठीक है। तो आपको एक चीज समझ में आ गई है ना कि सिग्मा बॉन्ड डायरेक्ट ओवरलैप से बनता है, इसलिए ज्यादा स्टेबल होता है। पाई बॉन्ड जो है वो क्या होता है कि उतना प्रॉपर ओवरलैप नहीं होता, ये सब एक दूसरे के बस परपेंडिकुलर एक दूसरे के साथ अट्रैक्शन से चिपके होते हैं, इसलिए ये प्रॉपर ओवरलैप नहीं होता। फाइन। प्रिपरेशन कैसे करते हैं एल्कीन्स का, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि पहले ये लोग लाइमस्टोन को हीट कर देते हैं जिससे कि तुम्हारा क्विक लाइम बन जाता है। ये इनऑर्गेनिक में भी पूछा जाता है। लाइमस्टोन क्या होता है, सोडियम सॉरी कैल्शियम कार्बोनेट, उसको हीट कर दोगे तो जो कैल्शियम ऑक्साइड बनता है वो क्विक लाइम होता है। फिर कैल्शियम ऑक्साइड को अगर तीन कार्बन के साथ तुम हीट करोगे तो ये बनता है कैल्शियम कार्बाइड, और कैल्शियम कार्बाइड में पानी मिला दोगे तो तुम्हारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ साथ इथिलीन गैस प्रोड्यूस होती है। ये रिएक्शन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इनऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इसलिए आप देख लेना, ठीक है। विनाइलिक डाइहेलाइड्स, भाई जहां बगल में दोनों हैलोजन चिपके हुए हैं वो बड़ा अनस्टेबल सा कंपाउंड होता है। आपको मैंने एक बार डायोल्स के बारे में भी बताया था कि अगर बगल, अगल बगल के कार्बन पे OH OH चिपका रहा है तो ये भी स्टेबल नहीं होता, ये एक दूसरे को रिपेल करते रहते हैं, तो ये भी बड़े आसानी से टूटना चाहते हैं। तो जैसे ही आप इनको अल्कोहलिक KBr के साथ हीट करोगे तुरंत ये दोनों एक दूसरे के साथ निकलना चाहेंगे, निकलना चाहेंगे तो क्या होगा, डबल बॉन्ड आएगा। फिर एक बार और हीट कर दो तो क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन भी निकल जाएगा, तो ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये दो चीजें आपको पता रहनी चाहिए। एल्काइन बनाने के दो ही तरीके दिए हुए हैं, इन दोनों तरीकों को अगर तुम्हें नहीं याद है तो फिर तुम बहुत गलत काम करोगे, क्योंकि अगर एनसीईआरटी ने सिर्फ दो तरीके मेंशन किए हैं इसका मतलब दो के दो आपको पता रहने चाहिए, हजार अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। फाइन। अब आते हैं प्रॉपर्टीज पे। तो एसिडिक नेचर ऑफ एल्काइन, ये स्टेटमेंट जहां पे एग्जामिनर का दिल आता है कि एल्काइन ज्यादा एसिडिक होता है, आपके एल्कीन और एल्केन इतने एसिडिक नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? इसका सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रीजन क्या है? सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रीजन क्या है कि एसपी, चलो यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ये एआर टाइप पहली बात तो क्वेश्चन है। दूसरी बात क्या है, अगर आप एल्केन की बात करते हैं तो एल्केन का कार्बन जो होता है वो sp3 हाइब्रिडाइज्ड होता है। अगर आप एल्कीन की बात करते हैं तो एल्कीन का कार्बन जो होता है वो sp2 हाइब्रिडाइज्ड होता है। और अगर आप एल्काइन की बात करते हैं तो एल्काइन का कार्बन जो है वो sp हाइब्रिडाइज्ड होता है। अब आप पूछोगे मैम क्यों? अगर आपने केमिकल कोऑर्डिनेशन पढ़ा है, है ना, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर पढ़ा है, तो आपको पता होना चाहिए कि जहां पे कार्बन सिंगल बॉन्ड बना रहा है चार, वन टू थ्री फोर, तो चारों के चारों क्या है, हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं जो सिग्मा बॉन्ड्स बनाते हैं प्रॉपर ओवरलैप से। तो इसलिए चार मुझे ऑर्बिटल चाहिए, तो कितने पी, तीन पी और एक एस। कितने पी, तीन पी और एक एस। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3। इसी से तो चार बनेंगे ना, तीन पी के एक एस के चार हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बनेंगे। कार्बन जब डबल बॉन्ड बनाता है तो यहाँ पे दो ही हाइड्रोजन चिपका सकता है अपने साथ साथ में। तो what happen, carbon direct overlap से कितने बॉन्ड्स बना रहा है, वन टू थ्री, एक सिग्मा बॉन्ड और फिर हाइड्रोजन के साथ दो बॉन्ड सिग्मा वाले, तो तीन हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल मुझे चाहिए। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, sp2, दो पी के एक एस के। जब कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड बना रहा है तो एक ही हाइड्रोजन इधर लगा सकता है, दूसरा हाइड्रोजन इधर लगा सकता है। अब इसमें कितने प्रॉपर सिग्मा बॉन्ड्स बन रहे हैं ओवरलैप से, one two. Are you getting my point? मान लो कि जैसे ये है कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, एक हाइड्रोजन इधर एक हाइड्रोजन इधर, तो कार्बन कितने सिग्मा बॉन्ड्स बना रहा है, वन टू, ठीक। टू बॉन्ड, अगर टू उसको हाइब्रिडाइज चाहिए तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, एक एस और एक पी। बात समझ में आ रही है? जितना ज्यादा, जितना ज्यादा एस कैरेक्टर होगा कंपैरिजन में, देखो इधर तीन पी, इधर दो पी, इधर एक पी, तो अगर एस जितना ज्यादा होता है किसी में या जिसकी हाइब्रिडाइजेशन sp होती है उसका कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाता है। तो वो क्या करता है, वो अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है H प्लस को। इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब तो ये है ना कि पॉजिटिव चार्ज को या नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करे। तो डेफिनेट सी बात है कि जब वो तीन कार्बन वाला इधर से खींचने की कोशिश करेगा तो H प्लस फॉर्म में रिलीज कर देगा इसको, और H प्लस को ही तो रिलीज करने वाले को एसिड कहते हैं। Are you getting my point? इतनी बात समझ में आ गई? तो sp हाइब्रिडाइज्ड कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसलिए H प्लस निकालने की टेंडेंसी रखता है, that's why it is more acidic. अब आप देखो एसिडिक प्रॉपर्टी क्या होती है, सोडियम के साथ किसी को रिएक्शन करवाओगे तो सोडियम सॉल्ट बनता है, हाइड्रोजन रिलीज हो जाता है, यही चीज यहाँ पे बताई गई है। उसके साथ साथ ट्रिपल बॉन्ड है तो तुम उस पर एडिशन रिएक्शन भी करवा सकते हो, जैसे कि फिर से वही हाइड्रोजन ऐड कराओगे एल्कीन में बदलोगे, फिर हाइड्रोजन ऐड कराओगे एल्केन में बदलोगे, तो एल्काइन को आप किसमें ले जा सकते हो, एल्कीन में एंड एल्केन में with the addition of hydrogen. उसके साथ आप हैलोजन ऐड करा सकते हैं, हैलोजन ऐड कराओगे तो भी आप डिफरेंट प्रोडक्ट्स बना सकते हो। मतलब ट्रिपल बॉन्ड पे जैसे तुम डबल बॉन्ड पे एडिशन कराते थे वैसे यहाँ पे करवा लोगे। हाइड्रोजन हैलाइड करवा सकते हो, जरूरी थोड़ी कि दोनों आपका हैलोजन हो, एक HBr भी तो हो सकता है भैया, एक हैलोजन हो जाओ एक हाइड्रोजन हो जाओ, तो इस तरीके से भी एडिशन करवा सकते हो। और साथ में आप पानी का एडिशन करा के अल्कोहल बना सकते हो, that is also very very important. इसी को कहते हैं, इसी को कहते हैं टॉटोमेरिज्म।
इसी को कहते हैं टॉटोमेरिज्म। आपको ना जनरल Organic Chemistry में आइसोमेरिज्म में मैंने ये वर्ड पढ़ाया है टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म का मतलब क्या होता है, जैसे देखो ये एक अल्कोहलिक ग्रुप है जिसके बगल में डबल बॉन्ड पड़ा हुआ है, तो इस पे आइसोमेरिज्म कैसे पॉसिबल है कि एक हाइड्रोजन क्या करे, एक हाइड्रोजन इस कार्बन के पास चला जाए और ये वाला डबल बॉन्ड जो है ये कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में आ जाए, तो फर्क क्या पड़ेगा, अभी तक ये अल्कोहल था लेकिन अब ये बन गया एल्डिहाइड। मतलब एक अल्कोहल जिसके आसपास डबल बॉन्ड होता है वो तुरंत एल्डिहाइड कीटोन में चेंज हो सकता है क्योंकि वो डबल बॉन्ड शिफ्ट कर सकता है, ठीक है। And that is known as tautomerism, जो आपको मैंने जीओसी में पढ़ा रखा है। That is very very important that you need to know. Fine. अब आते हैं पॉलीमराइजेशन पे। तो जैसे एल्कीन्स में भाई एडिशन के पॉसिबिलिटीज हैं क्योंकि डबल बॉन्ड है, तो यहाँ तो ट्रिपल है, ये तो और आसानी से अपने साथ पॉलीमर बना सकता है ना, तो लीनियर पॉलीमर बना सकता है या साइक्लिक पॉलीमराइजेशन बना सकता है। जैसे कि अब जरा ध्यान देना, बड़ा इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट जब पूछा जाता है, इसमें क्या है, इसमें तीन मॉलिक्यूल लिए गए हैं आपके, तीन मॉलिक्यूल लिए गए हैं जिससे कि बेंजीन बनाया जा रहा है और उसके से आपके डाइज बनाए जाएँगे, ठीक है। तो क्या किया जा रहा है, ये एक मॉलिक्यूल, दूसरा मॉलिक्यूल, तीसरा मॉलिक्यूल, जब इसको हीट करोगे तो ट्रिपल बॉन्ड टूटेगा, इन दोनों के बीच में एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पे हीट करोगे ट्रिपल बॉन्ड टूटेगा, इन दोनों के बीच में आ जाएगा, और यहाँ से बन रहा है benzene. Very very important that you need to know. Must to do question जो आपके एकदम दिमाग को झकझोर के रख दे, हिला के रख दे, एनसीईआरटी का ये क्वेश्चन बहुत, देखो एनसीईआरटी का इनटेक्स्ट क्वेश्चन Hydrocarbons का बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस चैप्टर को मैंने एनसीईआरटी से पढ़ाया है क्योंकि मैंने भी ऐसे ही पढ़ा था, ठीक। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन आपको जरूर अटेम्प्ट करना है, ये AIIMS में आता था हमारे टाइम में। क्या है, ध्यान से देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसको तुमने किसके साथ हीट किया है, NaOH के साथ हीट कर रहे हो, तो होगा क्या, ये एसिडिक होता है, H प्लस निकालेगा, उसकी जगह पे सोडियम आके चिपक जाएगा, ठीक है मैम। सोडियम जब CO के साथ चिपकता है और सोडा लाइम के साथ तुम हीट कर दोगे, तुरंत वो CO2 निकाल देगा, तो CO2 यहाँ पे निकल गया और बच गया क्या आपका पूरा का पूरा हाइड्रोकार्बन। अब हाइड्रोकार्बन पे तुम क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, हैलोजन का रिएक्शन करा रहे हो in presence of UV light, तो क्या होगा, हैलोजन चिपक गया। हैलोजन पे तुम क्या कर रहे हो, वुड्स रिएक्शन, कि एक ऐसा हैलोजन ले लो जिसमें कि पीछे एक हैलोजन ग्रुप लगा हुआ है, हैलाइड ग्रुप लगा है, इसको क्या करो, ड्राई सोडियम और ईथर के साथ रिएक्ट करा दो, तो ऐसे दो चिपक जाएँगे, दो सी एच थ्री चिपकेंगे तो सी टू एच सिक्स बन जाएगा, ठीक। अब क्या कर रहे हैं, फिर से यह हाइड्रोकार्बन बना, मुझे क्या करना है, इसको फिर से हैलाइड में चेंज करना है, कुछ नहीं, क्लोराइड रिएक्ट करा दो, क्लोराइड बन गया। अल्कोहलिक KOH हमेशा क्या करता है, हमेशा डिहाइड्रोजनेशन करवाता है, तो Cl निकाल देगा हाइड्रोजन के साथ, डबल बॉन्ड ले आएगा। इस पे तुम ब्रोमीन एक्ट करवाओ, ब्रोमीन वाटर इसको कहते हैं। ब्रोमीन वाटर टेस्ट हमेशा अनसैचुरेटेड के लिए होता है। अभी मैं आपको क्वेश्चन के फॉर्म में ये करवाऊँगी, दो इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके एनसीईआरटी में नहीं दिए हैं लेकिन पूछे जाते हैं, और ये आपके प्रैक्टिकल Organic Chemistry का पार्ट है जो कि आपका इस बार सिलेबस भी चेंज हुआ है, तो कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पे उसके साथ आपको हाईलाइट करवा दूँगी, ठीक है। ब्रोमीन वाटर हमेशा अनसैचुरेटेड वाले बॉन्ड पे जाके रिएक्ट कर देता है और अपने कलर को लूज कर जाता है। नॉर्मली ये रेडिश ब्राउन कलर का होता है और इसके बाद ये कलर लूज कर जाता है क्योंकि ब्रोमीन ऊपर नीचे चिपक गया ना, तो ब्रोमीन के बॉन्ड तो सारे टूट गए। इसके बाद क्या होगा, अल्कोहलिक KOH करोगे तो क्या होगा, फिर से डिहाइड्रोहैलोजिनेशन होगा, ब्रोमीन निकलेगा दूसरे वाले हाइड्रोजन के साथ और डबल बॉन्ड आ जाएगा। और अब की जो डबल बॉन्ड आएगा, अगर तुमने ढंग से कभी भी पढ़ाई की है तो तुम्हें पता है कि सोडियम के साथ अमोनिया का सॉल्ट बहुत स्ट्रॉन्ग क्या होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग रिएजेंट होता है एच बी आर निकालने के लिए या एच सी एल निकालने के लिए या एच एफ निकालने के लिए या एच आई निकालने के लिए। ये तुरंत निकाल लेगा एच बी आर और डबल बॉन्ड को किसमें कन्वर्ट कर देगा, ट्रिपल में। मतलब एक लौता पूरा रिएजेंट जो Organic Chemistry में एल्कीन से भी एच बी आर छीन के ट्रिपल बॉन्ड में कन्वर्ट करने की टेंडेंसी रखता है, that is N A N A, N A N H two. Very very important point that you need to know. और जैसे ही ये ट्रिपल बॉन्ड बना, सेम वही reaction, red tube, red hot iron tube में 873 इतने हायर प्रेशर पे क्या करोगे, इसको तुम बेंजीन में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये पूरा एक मेथड है जहां पे आपको बहुत सारी लर्निंग मिल रही है और ये चीज आपको जरूर पढ़नी है, ठीक है। यहाँ पे आपको रिएजेंट्स के काम समझ में आ जाएंगे और नहीं समझ में आए तो तुम पूछ सकते हो। अभी तो मैंने आपको समझा दिया, बट इन केस नहीं समझ में आया तो फिर भी आप पूछ सकते हो, ठीक। अब आते हैं एरोमेटिक Hydrocarbons पे। एरोमेटिक Hydrocarbons को हम लोग एरीन्स भी बोलते हैं क्योंकि बड़े प्लीजेंट स्मेल होती है इनकी, ठीक है, तो इसलिए हम इनको एरीन्स भी बोलते हैं। इंपॉर्टेंट क्या है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन को इन्होंने दो तरीके से डिवाइड कर रखा है। एक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जिसमें बेंजीन रिंग होती है उसको हम लोग बोलते हैं बेंजोइड्स, और जिसमें बेंजीन रिंग नहीं होती है उनको बोलते हैं नॉन बेंजोइड्स, ठीक है। तो अगर इसमें सारे में देखो तो बेंजीन रिंग आपको दिख रही है उनके कॉन्स्टिट्यूएंट की तरह, तो ये बेंजोइड्स हैं। और अगर आप ध्यान से देखें कहीं कहीं पे बेंजीन रिंग नहीं होती है तो उनको हम लोग नॉन बेंजोइड्स बोलते हैं। फाइन, तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ये चीजें समझ में आए। I am really sorry for the external noise, है ना, कुछ थोड़ा सा आप इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि अभी पढ़ाई ज्यादा जरूरी है। फाइन, अब आते हैं तुम्हारे नॉमेनक्लेचर पे। तो जैसे बेंजीन रिंग है उसके पहले पोजीशन पे अगर मिथाइल लगा है तो उसको टोलुइन बोलते हैं। अगर पहले दूसरे पोजीशन पे लगा है तो क्या बोलेंगे, one two di methyl benzene. IUPAC nomenclature तो यही हो जाएगा, लेकिन इसको ऑर्थोहेक्सिलीन बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में। आईयूपीएसी ऊपर दिया है, नॉर्मल नीचे दिया हुआ है। ये थोड़ा बहुत याद रखना जरूरी है बिकॉज ये एज इट इज कई बार ना पेपर में नाम पूछ लेते हैं और ये नाम नहीं पूछते, ये वाला नाम पूछ लेते हैं, कॉमन नेम पूछ लेते हैं, ठीक है। तो टोलुइन क्या है, जाइलीन क्या है ऑर्थो पोजीशन पे, ये आपको पता रहना चाहिए। अब आते हैं इस पे। इस पे क्या आते हैं कि बेंजीन रिंग के स्ट्रक्चर को कैसे एक्सप्लेन किया जाए, क्योंकि एक बार देखा गया कि इसमें डबल बॉन्ड तो है बट जब ये रिएजेंट से अटैक करता है तो कई बार ये अपने रिएजेंट को यहाँ चिपकाता है, यहाँ चिपकाता है, यहाँ चिपकाता है, यहाँ चिपकाता है, मतलब किसी को कहीं भी चिपकाता है। तो ये प्रॉपर्टीज हमें कैसे पता चलेंगी? और साथ में बेंजीन रिंग सिर्फ डबल बॉन्ड का स्ट्रक्चर है लेकिन इतना स्टेबल कि किसी के साथ रिएक्ट नहीं करता जल्दी, क्यों ऐसा? क्योंकि एल्कीन्स तो किसी के साथ भी रिएक्ट कर जाते हैं ना, उनके पास तो जो पाई इलेक्ट्रॉन होता है वो बड़ा रिएक्टिव होता है, तुरंत अपनी इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखता है, बट बेंजीन इतने आसानी से नहीं करता। सारा आंसर छिपा है आपके एक वर्ड यानी रेजोनेंस में। अगर आपको रेजोनेंस आता है तो you are bang on target, ठीक है। अब समझिए कैसे।
ये स्ट्रक्चर्स जो हैं इन्होंने पॉसिबल स्ट्रक्चर्स दिखाए बेंजीन के, ठीक है। ये जो साइंटिस्ट हैं कोकले, उन्होंने कहा कि बेंजीन रिंग के दो स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं। ये डबल बॉन्ड आप यहाँ पे भी बना सकते हैं, ये डबल बॉन्ड आप यहाँ पे भी बना सकते हैं, तीन ही तो डबल बॉन्ड बनाने हैं छह कार्बन में, तो उनकी पोजीशन तो चेंज हो सकती है, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, या इनकी पोजीशन को चेंज कर दो। अब तुम्हें कैसे पता कि कौन सा सही है कौन सा गलत? केमिकल रिएक्शन दोनों की एग्जैक्टली आ रही है सेम, लेकिन उन्होंने कहा कि ये दोनों एक दूसरे में इंटरचेंजेबल होते हैं, तभी ऐसा होता है कि ये दोनों आपस में चेंज होते रहते हैं, ठीक। लोगों ने कहा ऐसा क्यों, क्या रीजन है इनके इंटरचेंज होने का कि कभी डबल बॉन्ड ही शिफ्ट हो जा रहा है, मतलब घूम रहा है डबल बॉन्ड, क्या रीजन है उसका? वहां पे कंसेप्ट आता है resonance and stability of benzene का। Very important, very important. I know थोड़ा सा लंबा लेक्चर हो गया है, बट यार सच बताऊं दूसरी बार इतना लंबा रिपीट कर रहे हैं तो यू कैन इमेजिन कि how much actually it requires to be motivated कि इतना लंबा लेक्चर शूट करे, तो आप पढ़ तो सकते ही हो, है ना। अब इसके आगे बात करते हैं। तो इनका कहना ये था कि रेजोनेंस क्या होता है कि अगर डबल बॉन्ड के क्लोज प्रॉक्सिमिटी में दूसरा डबल बॉन्ड आ जाए या लोन पेयर आ जाए या फिर अनपेयर्ड पाई ऑर्बिटल मिल जाए, तो वहां पे क्या होता है ये इलेक्ट्रॉन घूमने, मतलब जहां इसको जगह मिली दूसरे अपने जैसे साथी मिले, ये घूमने लगेगा पूरी रिंग में। जब ये पूरी रिंग में घूमने लगेगा तो बाहर वाले रिएजेंट को पता ही नहीं चलेगा कि ये है कहाँ पे, और ये है कहाँ पे तो मारे कहाँ पे। जैसे मैंने तुमको एक टारगेट दिया, मैंने कहा ऐसा है बेटा, लखनऊ के उस चौक चौराहे पे ना फ्लैट नंबर वन में गली ये है, फ्लैट ये है, उसमें एक रोहन नाम का लड़का रहता है, उसको तमाचा मार के आना है। मैंने तुम्हें क्लियर इंस्ट्रक्शंस दिए, तुम गए वहां पे। हुआ क्या, चौक में जो गली का मैंने नाम बताया उस गली के अंदर मल्टीपल गलियां थी और रोहन जैसे दिखने वाले बड़े सारे लड़के थे, तो तुम वहां किसी को भी मार नहीं पाओगे, तुम वापस आ जाओगे। तुम वहां मान लो फिर बड़े लोगों के साथ, पेरेंट्स के साथ, पुलिस वालों के साथ, सबके साथ चले गए, तब भी नहीं मार पाओगे। क्यों? क्योंकि जब ये रोहन जैसे दिखने वाले लड़के अपनी ही जगह पे बार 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 डिसलोकेट होते रहेंगे, इनकी एक प्रॉपर लोकेशन है ही नहीं, तो उनको पकड़ना इम्पॉसिबल है। सेम यही चीज बेंजीन के रेजोनेंस में होता है। रेजोनेंस का मतलब है कि इस तरीके से ये डबल बॉन्डेड पाई बॉन्डेड वाला इलेक्ट्रॉन ऊपर नीचे क्लाउड बना के घूमता है कि किसी रिएजेंट को एक टाइम पे खबर ही नहीं होती कि ये है कहाँ एग्जैक्टली। इसलिए अंधे में तीर मारते हैं रिएजेंट्स, और इसीलिए ये ज्यादा स्टेबल हो जाता है। क्योंकि भाई एल्कीन में क्या था, सबको पता था कि डबल बॉन्ड एकदम चुप्पे से कार्बन के ऊपर रखा हुआ है, आके यहाँ पे रिएक्ट कर लो। इसमें क्या है, कार्बन के छह कार्बन है, छह के बीच में घूम रहा है, तुम्हें कुछ नहीं पता कहाँ है, ठीक है। तो ये होता है रेजोनेंस में। अब यहाँ पे देखो तुम्हें स्ट्रक्चर के हिसाब से समझाया गया है। पहले तो देखते हैं कि सिग्मा बॉन्ड कितने बनते हैं। छह कार्बन है, छह कार्बन है, छह कार्बन आपस में सिग्मा बॉन्ड के साथ कनेक्टेड है। सबसे स्ट्रॉन्ग जो इनका बेस है उसके साथ साथ एक एक हाइड्रोजन के साथ कनेक्टेड है, ठीक। ये सिग्मा बॉन्ड बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है जैसे कि आपका एल्केन में होता है। लेकिन अब जो पाई बॉन्ड बनता है वो तो हम सबको पता है ना कि वो डायरेक्ट ओवरलैप से नहीं बनता। जैसे ये देखो, ये एकदम डायरेक्ट ओवरलैप से सिग्मा बना है। पाई बॉन्ड क्या है, ओवरलैप थोड़ी कर रहा है, बस एक दूसरे की तरफ अट्रैक्टेड है। तो पाई बॉन्ड इस तरीके से अपने इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, तो दो दो पाई बॉन्ड ने आपस में कर लिया, तो ये बन गया तीन डबल बॉन्ड। अब क्या है, पाई बॉन्ड ऐसे शेयर कर रहा है तो ये इधर भी कर सकता है, इधर भी कर सकता है, इधर भी कर सकता है, इधर भी कर सकता है।
एक पाई बॉन्ड के बगल में अगर दूसरा पाई बॉन्ड रख दिया जाए, तीसरा रख दिया जाए, और अनशेयर्ड पी ऑर्बिटल तो है ही भाई, पी ऑर्बिटल तो सबके पास है ना, sp2 वाले सबके पास पी ऑर्बिटल है, आसानी से ये पाई बॉन्ड पूरे में घूम जाएगा। जैसे चोको पाई होती है ना कि बीच में आपका कुछ मान लो बिस्किट रखा है और ऊपर भी चॉकलेट है नीचे भी चॉकलेट है, सेम उसी तरीके से बेंजीन रिंग का सिग्मा बॉन्ड बीच में, ऊपर भी पाई वाले घूम रहे हैं नीचे भी पाई वाले घूम रहे हैं, समझ रहे हो? तो वैसा सैंडविच स्ट्रक्चर बन जाता है इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स का बेंजीन के ऊपर। और एरोमेटिसिटी का ये रूल बड़ा इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाता है। एरोमेटिसिटी रेजोनेंस की वजह से जो एरोमेटिक, एरोमेटिक कैरेक्टर आता है ना किसी भी कंपाउंड में, वो उसको और स्टेबल कर देता है, ठीक। अब देखो कैसे रूल क्या है किसी भी कंपाउंड को एरोमेटिक बोलने के लिए। सबसे बड़ी बात तो स्ट्रक्चर उसका प्लेनर होना चाहिए, मतलब जो पहला बेसिक स्ट्रक्चर है वो प्लेन, एक प्लेन में होना चाहिए। जैसे कि बेंजीन रिंग में देखो सिग्मा बॉन्ड वाला एक प्लेन में है, ठीक है, तो प्लेनर स्ट्रक्चर होना चाहिए। दूसरी चीज, पाई बॉन्ड्स का लोकलाइजेशन होना चाहिए, जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं वो आपस में घूमने चाहिए, इतनी जगह होनी चाहिए, मतलब आसपास अनऑक्यूपाइड पी ऑर्बिटल्स होने चाहिए जहां पे ये पाई बॉन्ड घूम सके, कोई रोक नहीं होनी चाहिए, कोई टोक नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, कितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए पाई में? Four n plus two, n is the number of chains, ये जो जितनी रिंग्स बनी हुई है ना उनका नंबर है एन, ठीक है। तो presence of four n plus two pi electrons, ये भी जरूरी है। अब जैसे बेंजीन में देखो ये एरोमेटिक है कि नहीं है, कैसे बताएं, ये रूल बड़ा इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान रखना क्योंकि वो कई बार पूछ देते हैं कि आप बताइए कि ये कंपाउंड एरोमेटिक है कि नहीं। जरा ये देखिए, प्लेनर स्ट्रक्चर, हाँ सिग्मा बॉन्ड वाला तो प्लेनर स्ट्रक्चर है, जो भी sp2 हाइब्रिडाइज्ड आ जाएगा वो तो प्लेनर होगा ही होगा ना, तो इसमें सारे कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड होते हैं। उसके साथ साथ डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई, बिल्कुल भाई सही बात है, एक पाई दूसरा पाई तीसरा पाई, एक बॉन्ड छोड़ के अगर पाई को या तो पाई मिल जाए या कोई चार्ज मिल जाए, पॉजिटिव मिल जाए, नेगेटिव मिल जाए, इलेक्ट्रॉन पेयर मिल जाए, उसको मतलब नहीं, उसको अपने जैसे लोग चाहिए जो तूफान मचा सके, ठीक। या तो अपने जैसा पाई बॉन्ड मिल जाए तब भी ठीक है, तो ये यहाँ पे घूमना चालू कर देगा, हो गया एरोमेटिक। यहाँ पे देखो एक पाई, एक बॉन्ड छोड़ के दूसरा शैतान, दूसरा पाई, फिर एक बॉन्ड छोड़ के तीसरा, क्या लोन पेयर या नेगेटिव चार्ज, ये भी घूमना चालू हो जाएगा, कहेगा ऐसा है हमारे जैसे लोगों साथ में घूमो रिंग में। एक पाई, एक बॉन्ड छोड़ के दूसरा पाई, एक बॉन्ड छोड़ के तीसरा पाई, और बीच में आ गया पॉजिटिव चार्ज, फिर वही शैतानी वाली बात, खाली जगह जहां पे पाई घूम सकता है, तो ये पूरा इसके लिए एक ट्रैक बन जाएगा घूमने के लिए, ठीक है। That is very very important that you need to know. अब साइक्लिक पॉलीमराइजेशन ऑफ इथाइन से बेंजीन कैसे बनता है, ये हमने बड़े ब्यूटीफुली इस वाले एग्जांपल में आपको बताया, बड़ा इंपॉर्टेंट है लास्ट वाला स्टेप जो आपको जरा ध्यान से रखना है, ठीक है, देख के। अब आगे आते हैं, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन हो चुका, उसके साथ साथ क्या है साइक्लिक पॉलीमराइजेशन के साथ डीकार्बोक्सिलेशन करा दो एरोमेटिक एसिड का। इस तरीके से एरोमेटिक एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड है ये, इसका क्या करो, NaOH और कैल्शियम ऑक्साइड के साथ हीट करा दो, तो ये तो एसिडिक है, तुरंत CO2 निकाल के सोडियम कार्बोनेट बना लेगा और बेंजीन रिंग को छोड़ देगा, तो ऐसे भी बेंजीन बनती है। इंपॉर्टेंट रिएक्शन अल्कोहल वाले चैप्टर में कवर कर रखी है। जिंक एक लौता ऐसा रिएजेंट है जो फिनॉल को बेंजीन में कन्वर्ट करने की टेंडेंसी रखता है इन प्रेजेंस ऑफ हीट, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वहां पे भी करवा रखा है, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। बेंजीन या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जनरली कलरलेस होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक अरोमा होता है इनका, और उसके साथ साथ ये पानी में नहीं घुलते। बड़ी सीधी सी बात है, हाइड्रोकार्बन पानी में क्यों घुलेंगे, लाइक डिसॉल्व लाइक, ऐसी वाली बातें याद रखनी है। अब सीधी सी बात है भैया, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इनके पास भर भर के है, तो अगर इलेक्ट्रॉन इनके पास भर भर के है तो ये क्या करेंगे, पॉजिटिव लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। इसका मतलब इलेक्ट्रोफाइल को कहेंगे कि आके रिएक्शन करो, न्यूक्लियोफाइल को नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे? इनके पास भर भर के खुद ही इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, ये क्यों कहेंगे कि न्यूक्लियर और अपना इलेक्ट्रॉन हम पे छोड़ने वाला आ जाए? नहीं, रिपल्शन बढ़ जाएगा ना, इसलिए ये कहेंगे कि जितने पॉजिटिव चार्ज वाले हो, जिनको कमी है इलेक्ट्रॉन की, वो आके हमारे ऊपर रिएक्शन करो। तो इनके ऊपर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस पॉसिबल होते हैं, जैसे कि NO2 इनके ऊपर चिपकाया जा सकता है, जैसे कॉन्सेंट्रेटेड H N O, H N O three और H टू एस ओ फोर को इतने टेम्परेचर पे अगर आप हीट करेंगे तो NO2 इसके ऊपर चिपक जाएगा, दैट इज नाइट्रोबेंजीन। उसके बाद आता है हैलोजिनेशन करवा सकते हैं इसको क्लोराइड के प्रेजेंस में एनहाइड्रस AlCl3। मैंने बताया था ये क्या करेगा, इसका फ्री रेडिकल बना देगा। फ्री रेडिकल क्या करेगा, इसको दिखेगा यहाँ पे इतने सारे इलेक्ट्रॉन, किसकी तरह बिहेव करता है फ्री रेडिकल, कार्बोकैटायन की तरह, तुरंत जाके इस पर अटैक कर देगा। ठीक, इसके साथ साथ आता है सल्फोनेशन। भाई अब क्या करो, S O, S O three H चिपका लो, ये भी तुम्हारी मर्जी है, चिपका सकते हैं। फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, मतलब फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन बोर्ड्स वालों के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और नीट वालों के लिए तो है ही है। ये क्या करता है, फ्री से फिर से यहाँ पे क्या करेगा, फ्री रेडिकल बनाएगा, फ्री रेडिकल बनाएगा CH3 का, CH3 आके इसके ऊपर चिपक जाएगा, टोलुइन बनेगा। ठीक, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शंस बड़े इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करना है। कुछ नहीं होता, बेंजीन रिंग के ऊपर एल्काइल ग्रुप चिपकाया जाता है, ठीक, in presence of anhydrous AlCl3, क्योंकि ये फ्री रेडिकल्स बनाने की टेंडेंसी रखता है। ये सेम काम, अब देखो नीचे एक रिएक्शन था फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन, बड़ा इंपॉर्टेंट, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। एसाइलेशन का मतलब क्या है, बेंजीन रिंग पे तुम चिपकाओगे लेकिन एल्काइल ग्रुप नहीं, एसाइल ग्रुप, मतलब एक COCH3 चिपकाओगे। CH3 ना चिपका के क्या चिपकाओगे, एक एसाइल ग्रुप जिसमें ऑलरेडी एक ऊपर ऑक्सीजन और इधर CH3 लगा है, इसको ही तो एसाइल बोलते हैं ना, तो एक एसाइल ग्रुप आपको चिपकाना है। फिर से वही कहानी, फ्री रेडिकल बनेगा, इसके ऊपर अटैक कर देगा और ये चिपक जाएगा। ठीक, तो एल्काइलेशन में एल्कीन, एल्केन चिपकता है CH3, एसाइलेशन में COCH3 चिपकता है, ये जरा ध्यान रखना है। फाइन, अब आते हैं, मैंने बता दिया इलेक्ट्रोफाइल बनाया जाएगा, कार्बोकैटायन बनाया जाएगा, प्रोटॉन निकाला जाएगा। ठीक, आप ऐसे याद रखना कि AlCl3 क्या होता है, बेसिकली फ्री रेडिकल बनाता है और कार्बोकैटायन बनाता है। फ्री रेडिकल कार्बोकैटायन दोनों सेम तरीके से बिहेव करते हैं, एज इट इज याद रखो, क्योंकि हमने पीछे अभी एक रिएक्शन देखी थी जहां पे AlCl3 क्या कर रहा था, फ्री रेडिकल बना रहा था, यहाँ पे क्या कर रहा है, कार्बोकैटायन बना रहा है, दोनों एक जैसा ही बिहेव करते हैं, तो आप दोनों में से जो मन करे वो याद कर लो। ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बोर्ड्स वालों के लिए इंपॉर्टेंट है स्टेप दिखाने के लिए। बोर्ड्स वाले ये स्टेप बस लिख के आ जाना, इससे ज्यादा कुछ नहीं। ठीक है, अब आते हैं आपका एडिशन रिएक्शंस पे कि बेंजीन पे कुछ ऐड करा दे, हाइड्रोजन ऐड कराओगे तो साइक्लोहेक्सेन में बदल जाएगा, लेकिन वही बात है, इतना स्टेबल रेजोनेंस वाला एरोमेटिक कंपाउंड बहुत ज्यादा उसको स्ट्रॉन्ग रिएजेंट्स चाहिए इसमें कन्वर्ट कराने के लिए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो कई बार पूछ लिया जाता है कि बेंजीन रिंग पे अगर तुम क्लोराइड रिएक्शन करवाओगे in presence of UV light और टेम्परेचर 500 केल्विन हो तो क्या होगा। तो ये इतना स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग मीडियम होता है कि बेंजीन रिंग अपनी एरोमेटिसिटी लूज करके छह पोजीशन पे क्लोराइड चिपका लेती है, बीएचपी बनता है, बीएचसी बनता है इससे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, ठीक। कंबशन करेंगे तो एनर्जी तो मिलती ही मिलती है, ये हम सबको पता है, तो ये वो कोई बड़ी बात नहीं है। अब आते हैं ortho and para directing group पे या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप पे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको जीओसी में भी मैंने कवर करवाया है, और अगर आपको ये नहीं आता है तो ये फिर बड़ी गलत बात है। फाइन, आते हैं यहाँ पे। देखो होता क्या है, सपोज करो एक एग्जाम्पल में कि अगर मैंने फिनॉल बनाया, फिनॉल का मतलब होता है बेंजीन रिंग के ऊपर OH ग्रुप चिपका हुआ है, तो अगर मैंने फिनॉल बनाया तो व्हाट विल हैपन, इसके पास दो लोन पेयर है, ये एक लोन पेयर बेंजीन रिंग को देगा कि चलो मैं भी रेजोनेंस करवाता हूँ, बेंजीन रिंग कहेगा ऐसा है हमारे सारे इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, तुम भी अपना देना चाहोगे? ये कहेगा हाँ मुझे भी रेजोनेंस करवा दो ताकि मेरे भी इलेक्ट्रॉन सेफ हो जाएं। जैसे मम्मी पापा क्या करते हैं, बैंक में पैसा देते हैं, ये है बैंक पैसे वाला जो पूरे पैसे को इधर उधर पूरे देश भर में घुमा रहा है, है ना, और इससे लोग क्या कर रहे हैं, डिफरेंट तरीके से पैसा कमा रहे हैं, स्टॉक मार्केट हो गया, बैंकिंग हो गया, ट्रेडिंग हो गया, what ever it is called, ठीक। ये कहेगा मैं भी लगाता हूँ, ये कहेगा ठीक दो जरा, ये पोजीशन अपनी खाली करेगा, डबल बॉन्ड को तोड़ेगा, यहाँ पे तोड़ेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, तभी तो ये वाला इलेक्ट्रॉन पेयर इधर आ जाएगा, डबल बॉन्ड बन गया, ये नेगेटिव चार्ज दूसरे वाले बॉन्ड को तोड़ेगा, दूसरा वाला बॉन्ड तीसरे को तोड़ेगा, और इस तरीके से शिफ्टिंग चलती रहेगी। फाइनली ये जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है इस शिफ्टिंग में, यही तो इसको स्टेबल कर रहा है ना, क्योंकि बाहर वाले रिएजेंट को पता ही नहीं है बेंजीन रिंग में कि एक्चुअली इलेक्ट्रॉन है कहाँ, तो वो कहाँ रिएक्ट करते। ठीक, इसको बोलते हैं ऐसे ग्रुप्स को जो अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे देते हैं और साथ में क्या करते हैं, इनके बॉन्ड टूटने की वजह से बेंजीन रिंग पे चार्ज डेवलप होता है। कैसे डेवलप होता है, यहाँ पे ये बॉन्ड टूटा तो क्या हुआ, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आया, मतलब इलेक्ट्रॉन भरा, फिर ये नीचे वाले को तोड़ेगा, ठीक, फिर नेगेटिव चार्ज कहाँ आया, देखो जरा, पहले पोजीशन पे, दूसरे पे नहीं आया, तीसरे पोजीशन पे आया, फिर देखो तीसरे के बाद कहाँ आया, फिर से पहले, क्योंकि जहां चार्ज आ रहा है उसको सबसे कम नंबरिंग देंगे ना। अब आपको यही बात समझनी है बच्चों कि ये जो पहला पोजीशन होता है इसको बोलते हैं ऑर्थो, जो दूसरा पोजीशन होता है इसको बोलते हैं मेटा, और जो तीसरा पोजीशन होता है इसको बोलते हैं पैरा। अब तुम और कोई नाम दे नहीं सकते, क्यों? क्योंकि अगर तुम यहाँ बोलोगे कि मैम इसको क्या कहते हैं तो बेटा ये इधर से दूसरा ही पड़ जाएगा, इधर से बोलोगे इसको क्या नाम देंगे तो बेटा ये इधर से पहला ही पड़ जाएगा। Are you getting my point? तो तीन पोजीशंस होते हैं जहां पे नाम दिए जाते हैं, ऑर्थो, मेटा, पैरा।
कोई भी ग्रुप अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है अपना इलेक्ट्रॉन बेंजीन रिंग के साथ शेयर करके, तो वो इलेक्ट्रॉन्स कहां कहां बढ़ा रहा है ये जरा ध्यान देना। इलेक्ट्रॉन्स कहां बढ़ रहे हैं? इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे हैं ऑर्थो पे, इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे हैं पैरा पे, मेटा पे इलेक्ट्रॉन आ ही नहीं रहा, इसीलिए इसको बोलते हैं ortho and para directing activating group. Ortho और पैरा डायरेक्टिंग को क्या बोलते हैं? Activating group. एक्टिवेटिंग क्यों? क्योंकि भैया ये बेंजीन रिंग को अपने इलेक्ट्रॉन दे रहा है, अपनी और शेयर कर रहा है कि और बड़ा रेजोनेंस बनाओ, तो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ही इनके इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ती है, इसलिए इसको बोलते हैं एक्टिवेटिंग ग्रुप और ऑर्थो एंड पैरा पोजीशंस। ठीक, अब आप एक क्वेश्चन मुझसे ये पूछ सकते हो कि मैम OH हमने पढ़ा था माइनस आई ग्रुप होता है, मतलब ये दूसरों से इलेक्ट्रॉन खींचने की टेंडेंसी रखता है क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। मैं कहूंगी हाँ बेटा बात तो तुम सही कह रहे हो, लेकिन अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो रेजोनेंस का अफेक्ट हमेशा इंडक्टिव अफेक्ट से कहीं ज्यादा होता है। बात समझ में आ रही है? अगर आप स्ट्रेंथ कंपेयर करेंगे, जैसे मैं आपको, आपका सिलेक्शन हो जाए और आपको सिलेक्शन के बाद मिल रहा है मान लो AIIMS, AIIMS मिल रहा है और उसके साथ साथ आपको बड़े बड़े स्टेट के कॉलेजेस मिल रहे हैं, तो आप डेफिनेट सी बात है कि आप फिर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जबलपुर की बात तो नहीं ही करेंगे, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज असम की बात तो नहीं ही करेंगे कि नहीं हम वही लेंगे। क्यों? क्योंकि जब आपको बड़ी चीज मिल रही है ज्यादा वैल्यू की, तो आप छोटी चीज की वैल्यू थोड़ी करोगे। सेम वही चीज रेजोनेंस और प्लस आई अगर कहीं पे या माइनस आई टकराए तो रेजोनेंस हमेशा ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है देन इंडक्टिव। ठीक, तो इसीलिए भले ये माइनस आई है लेकिन फिर भी ग्रुप को एक्टिवेट कर देता है due to its plus R effect. Plus R का मतलब होता है अपने इलेक्ट्रॉन पूरे बेंजीन रिंग में दौड़ाता है। एक्टिवेट कहां कहां करता है? ऑर्थो पोजीशन पे और पैरा पोजीशन पे। इसका मतलब जो बाहर से रिएजेंट आएगा वो अपने ऊपर कहां अटैक करने देगा? बेंजीन क्या बोलेगा, कहां अटैक करो? मेरे ऑर्थो पे और मेरे पैरा पे। मेटा पे मत अटैक करना क्योंकि वहां अटैक करोगे तुमको कुछ मिलेगा ही नहीं, मेरे इलेक्ट्रॉन कभी वहां जाते ही नहीं है। Are you getting my point? बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है याद रखना कि एक्टिवेटिंग ग्रुप कौन कौन से होते हैं, तो आपका NH2, NHR, NHCO, NH3 है ना, तो इस तरीके के सारे ग्रुप एक्टिवेटिंग होते हैं। अब आते हैं डीएक्टिवेटिंग ग्रुप या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप पे। ठीक है, ये थोड़ा सा आपका मैक्सिमम जो मेटा डायरेक्टिंग होता है वो डीएक्टिवेटिंग होता है, लेकिन एक एक्सेप्शन है इसका, अराइल हैलाइड्स। अराइल हैलाइड्स क्यों एक्सेप्शन है इसका? अराइल हैलाइड इसलिए एक्सेप्शन है इसका क्योंकि हैलोजन जो है ना वो उसका माइनस आई थोड़ा ज्यादा स्ट्रांग होता है। भाई ग्रुप 17 का होता है हैलोजन, उसको बस एक इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबिलिटी की तरफ जाने के लिए, तो वो थोड़ा ज्यादा माइनस आई शो करता है। ठीक है, इस वजह से वो ओवरऑल इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बेंजीन रिंग पे कम कर देता है। बट फिर भी, फिर भी आर यहाँ पे जीतेगा और अगर ये रिएक्शन करवाएगा तो कहाँ पे करवाएगा? ऑर्थो पे करवाएगा, पैरा पे करवाएगा। बात समझ में आ रही है?
मॉडरेटली डीएक्टिवेटिंग है मतलब इसका माइनस आई थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन रेजोनेंस से ज्यादा नहीं है। रेजोनेंस अभी भी कहाँ पे करवाएगा, ये आपका करवाएगा कहाँ पर, ऑर्थो पे और पैरा पे। Very very important that you need to know. ठीक, अब आते हैं यहाँ पे मेटा डायरेक्टिंग पे। मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स वो होते हैं जो मेटा पोजीशन पे कोई मतलब रिएक्ट करने आए तो उसको सिर्फ मेटा पोजीशन अलाउ करते हैं रिएक्ट करने के लिए, और कोई नहीं। ऑर्थो डायरेक्टिंग क्या होता था, जो अपने ऑर्थो पे अलाउ करे और पैरा पे अलाउ करे और कहीं नहीं करे। मेटा वो होता है जो अपने मेटा डायरेक्शन, मेटा यानी सेकंड पोजीशन पे अपने किसी ग्रुप को चिपकाए। फॉर एन एग्जाम्पल नाइट्रोबेंजीन में क्या होता है, नाइट्रोबेंजीन में ऑलरेडी यहाँ पे दो ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन क्या करता है, बेंजीन रिंग से उसके इलेक्ट्रॉन छीन के अपने ऊपर रेजोनेंस करवाता है। मतलब ये इतना डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है कि बेंजीन रिंग चालाक से चालाक आदमी से अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन छीन लेता है। बेंजीन रिंग सबसे छीनता है, ये कहता है इधर आओ, तुम अपने इलेक्ट्रॉन लेके इधर आओगे तो तुमको हम बढ़िया रेजोनेंस देंगे, एक ऑक्सीजन दो ऑक्सीजन, सोच लो दो दो ऑक्सीजन का रेजोनेंस मिलेगा। तो ये क्या करता है, बेंजीन रिंग के इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ मूव कराना चालू कर देता है। इसलिए बेंजीन रिंग पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज आने लगता है एज एन इंटरमीडिएट। तो पॉजिटिव चार्ज आएगा तो कहाँ आएगा, ऑर्थो पे आएगा और पैरा पे आएगा। तो इसका मतलब कंपैरिजन में इलेक्ट्रॉन बढ़ कहाँ गया, मेटा पोजीशन पे, क्योंकि मेटा पोजीशन पे कभी ना पॉजिटिव आता है ना कभी नेगेटिव आता है। अगर कोई बेंजीन रिंग को दे रहा है तो कहाँ देगा, ऑर्थो पे और पैरा पे। खींच रहा है तो कहाँ से खींचेगा, ऑर्थो पे और पैरा पे। तो अगर कोई डीएक्टिवेटिंग खींचने वाला ग्रुप लग गया तो इलेक्ट्रॉन कहाँ कम हो जाएंगे, ऑर्थो पे और पैरा पे कम हो जाएंगे। देखो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, मेटा पे अभी भी ज्यादा रहेंगे। तो अब जो, अब जो रिएजेंट आके अटैक करता है डीएक्टिवेटिंग ग्रुप का, वो हमेशा मेटा पोजीशन पे करता है, क्योंकि उसको पता है कि ये पूरे इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच ले जाएगा। ये ताकतवर से ताकतवर आदमी बेंजीन रिंग के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच ले जाएगा, जिसकी वजह से ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी। ठीक, बात समझ में आ गई। इसीलिए हम इनको डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स कहते हैं या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स कहते हैं। अब बड़ा इंपॉर्टेंट है, इनके भी एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, क्योंकि एग्जाम में आपको ये कंसेप्ट बहुत पूछा जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कार्सिनोजेनेसिटी एंड टॉक्सिसिटी। ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि जितना ज्यादा बेंजीन रिंग होता है उतना ज्यादा वो लोग क्या होते हैं, इतना ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक होते हैं ना कि डीएनए को ब्रेक करने की टेंडेंसी रखते हैं, तो कैंसर कॉज करा सकते हैं। That is it for this chapter. अब आते हैं क्वेश्चंस पे कि क्वेश्चन कैसे करना है मैम। क्वेश्चन ही तो इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको यहाँ पे जितना आपने पढ़ा पूरी Organic Chemistry को मैं हाइड्रोकार्बन के साथ कंबाइन करके कुछ क्वेश्चंस निकाल के लाई हूँ जो कि थोड़े हायर लेवल के हैं। ठीक है, मार्कोनिकॉफ रूल वगैरह के क्वेश्चन मैंने पहले ही हेलो एल्केन्स में कवर करा दिए हैं, तो वो मैं यहाँ पे मैं नहीं करवा रही, बट ये वाले करवा रही हूँ ताकि आपको ये बड़े अच्छे समझ में आ जाए। फाइन, आते हैं इसमें। इसमें आपसे पूछा गया है कि मुझे फर्स्ट और सेकंड रिएक्शन का प्रोडक्ट बताओ। पहले रिएक्शन में क्या करवा रहे हैं, अल्कोहलिक KOH के साथ एक हेलो एल्केन को हीट कर रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा, डिहाइड्रोहैलोजिनेशन, मतलब Br HBr बन के निकल जाएगा और डबल बॉन्ड आ जाएगा। अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। ठीक, Br जब निकलेगा तो कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज देगा, और ये वाला कार्बन क्या है, सेकेंडरी कार्बन है, एक इधर से एक इधर से, ठीक है, बढ़िया है। तो हाइड्रोजन किससे निकालेगा, बीटा कार्बन से, मतलब यहाँ से निकालेगा हाइड्रोजन। तो इसका प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, इसका प्रोडक्ट बन जाएगा जहाँ पे डबल बॉन्ड इसके बीच में आए। बात समझ में आ रही है? ठीक। नीचे क्या है, नीचे कराया जा रहा है ओजोनोलिसिस। ओजोन लिख दिया मतलब ओजोनोलिसिस कैसे करना है, डबल बॉन्ड तोड़ो, यहाँ पे एक ऑक्सीजन चिपकाओ, यहाँ पे एक ऑक्सीजन चिपकाओ, सिंपली यही करना है। कहाँ पे आपको सेम तरीके के रिएक्शंस दिख रहे हैं, ठीक है। इसका शायद मैंने आपको आगे करके समझाया भी है। देखो जैसे यहाँ पे मैंने समझा रखा है एक बार रिविजन के लिए कि सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे, प्लीज लिखना नहीं, आराम से समझो। ये आपका एक दे रखा है हैलोजन, हेलो एल्केन, यहाँ पे अल्कोहलिक क्यूओएच है, बीआर निकलेगा, मैंने क्या बताया था, ये निकलेगा तो अपने बगल वाले, ये अल्फा कार्बन हो गया, बीटा कार्बन से क्या करेगा, हाइड्रोजन निकालेगा, क्योंकि ये क्या होता है, बीटा हाइड्रो हैलोजिनेशन, डिहाइड्रोजनेशन, ठीक है। तो ये क्या करेगा, अपने बगल वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकालेगा, इसलिए डबल बॉन्ड यहाँ आ गया। Two butene is the X और दी मेजर प्रोडक्ट, ठीक। उसके बाद ओजोन जब लगाओगे तो क्या करोगे, दोनों तरफ बस ऑक्सीजन चिपकाएँगे, तो एक तरफ ये बन जाएगा आपका क्या, one two three two methyl propanal, ठीक, और यहाँ पे एक बन जाएगा फॉर्मेल्डिहाइड। तो आपका ऑप्शन कौन सा इसमें फिट बैठ रहा है, option A will be the, नहीं ऑप्शन ए नहीं है इसमें, option C will be the right answer, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक फॉर्मेल्डिहाइड बन रहा है, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ रहा है इनके बीच में, और उसके साथ साथ वाई बन रहा है। फाइन, ये क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। आगे आते हैं, ये बोल रहा है कि एक एल्कीन है जो कि थ्री इथाइल पेंट टू ईन, वो ओजोनोलिसिस पे कैसा प्रोडक्ट देगा। अब ओजोनोलिसिस मुझे सिखाना आपको बड़ा जरूरी है, इसलिए मैंने नीचे आपको हिंट दे रखा है। क्या हिंट दे रखा है, पहले आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर लिखो। पेंट टू इन मतलब पाँच कार्बन, वन टू थ्री, क्या लिखा है, पेंट टू इन ना, पेंट टू, एक कार्बन शायद मैंने गलती से नीचे छोड़ दिया है, वन टू थ्री फोर, एक और होगा इधर, ठीक है, सी एच थ्री होगा, इस तरीके से होगा, ठीक है। तो पेंट टू इन लिख लेंगे। उसके साथ साथ सेकंड पोजीशन पे आपको क्या लगाना है, सेकंड पोजीशन पे आपको लगाना है डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, और थर्ड पोजीशन पे आपको लगाना है इथिलीन। फाइन, तो आपको इसमें हिंट दी गई है कि किस तरीके से ओजोनोलिसिस करानी है। अब सिंपल सी बात है, जहाँ पे डबल बॉन्ड आए उसको तोड़ देना और वहाँ पे ऑक्सीजन ऐड करवा देना। क्या करना है, ऑक्सीजन ऐड करवा देना है। तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो इस तरीके से बनेगा, ठीक है। क्या बनेगा, बी वाला आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। ओजोनोलिसिस करके आपको दिखाना है। फाइन, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रोपेनल और पेंट थ्री ओन ओजोनोलिसिस का एक प्रोडक्ट है। इस एल्कीन का स्ट्रक्चरल बताओ। मतलब एक तरफ क्या बन रहा है, तीन कार्बन का, दूसरी तरफ पाँच कार्बन का, ठीक। पहले से देखते हैं, पहले अगर मैं यहाँ डबल बॉन्ड तोड़ूं और यहाँ पे ऑक्सीजन चिपका दूँ दोनों साइड, एक तरफ वन टू थ्री, हाँ प्रोपेनल तो बन जाएगा, एल्डिहाइड बन रहा है, साइड में ऑक्सीजन चिपकेगा, उसके साइड में कोई कार्बन चेन नहीं है तो एल्डिहाइड बनेगा तीन वाला, ये ठीक है। पेंट थ्री इन वन टू थ्री, दूसरे पे इसका क्या लगा है, एक अच्छा खासा तीसरे, हाँ तीसरे पोजीशन पे क्या लग जाएगा, कीटोन लग जाएगा, तो बन गया पेन टू इन 1 2 3 4 5। तो option A will be the right answer. Ozonolysis आपको इस तरीके से समझ में आ जाएगा, है ना। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जो एज इट इज क्वेश्चंस में पूछ लिया जाता है बच्चों। अनसैचुरेशन को टेस्ट करने के लिए ना दो टेस्ट होते हैं, एक होता है बियर्स रिएजेंट, इसका मतलब होता है अल्कोहलिक KMnO4। अल्कोहलिक KMnO4 ना पिंक कलर का होता है, लेकिन अगर तुम इसको अनसैचुरेटेड कंपाउंड के साथ रिएक्ट कराओगे तो ये क्या होता है, डीकलराइज हो जाता है। तो ये आपके प्रैक्टिकल chemistry का पार्ट है जो आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे बता रही हूँ। फिर ब्रोमीन वाटर, ब्रोमीन वाटर वैसे तो रेड ब्राउन कलर का होता है, लेकिन अगर आप इसको अनसैचुरेटेड कंपाउंड में डालोगे तो डीकलराइज हो जाएगा, सैचुरेटेड कंपाउंड में डालोगे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ब्रोमीन वाटर अगर किसी से डीकलराइज हो रहा है, इसका मतलब वो कंपाउंड कैसा है, अनसैचुरेटेड है। या तो KMnO4 किसी के साथ बियर्स रिएजेंट डीकलराइज कर रहा है तो इसका मतलब वो कंपाउंड अनसैचुरेटेड है, ठीक है। डबल बॉन्ड आप ऐसे पता करते हो प्रैक्टिकल chemistry में। अब ये क्वेश्चन देख के लोगों को बड़ा डर लग रहा होगा, ठीक है, बहुत डर लग रहा होगा, लेकिन चलिए साथ में सॉल्व करते हैं। क्या है क्वेश्चन, एक कंपाउंड X है जो कि डीकलराइज कर रहा है ब्रोमीन वाटर को और बड़े स्लोली H2SO4 के साथ एडिशन प्रोडक्ट दे रहा है जो कि X है, ठीक। तो ये क्या कर रहा है कि एक कंपाउंड X जो कि ब्रोमीन वाटर के साथ डीकलराइज कर रहा है, इसके साथ कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ एक एडिशन प्रोडक्ट दे रहा है। अगर मैं इसको HBr के साथ रिएक्ट कराऊं तो Y बनेगा, इसको NaOH के साथ रिएक्ट कराऊं तो Z बनेगा, और इसको ऑक्सीडाइज करके बन रहा है मेरे पास कीटोन। क्या बन रहा है, कीटोन। यही तो पूरे क्वेश्चन का क्लू है। मैंने आपको बार बार कहा था कि Hydrocarbons को अल्कोहल, कीटोन्स, हैलोएल्केन के साथ कंबाइन करके पढ़ो, क्योंकि कंबाइन करके पढ़ोगे तो तुम्हारे लिए ये इतना भयंकर सा दिखने वाला क्वेश्चन भी इजी हो जाएगा। मैं बताऊं कैसे, लास्ट स्टेप पकड़ो, बन रहा है कीटोन ऑक्सीडाइज करने पे। कीटोन हमेशा किससे बनता है, सेकेंडरी अल्कोहल से। इसका मतलब Z क्या होगा, सेकेंडरी अल्कोहल। जरा ऑप्शन देखो जिसमें Z दे रखा हो सेकेंडरी अल्कोहल। इतना बड़ा सा क्वेश्चन देखो मैं पांच सेकंड में कैसे करूंगी। Z क्या होना चाहिए, सेकेंडरी अल्कोहल, क्योंकि हम सबको पता है कि सेकेंडरी अल्कोहल जब ऑक्सीडाइज होता है तो वो बनाता है कीटोन। ये तो एकदम बढ़िया फैक्ट है जो मैम ने आपको रट रट के अल्कोहल में पढ़ाया है, कीटोन में पढ़ाया है, एकदम ऐसे रटवाया है कि आपके दिमाग में बैठ गया होगा। इसका मतलब यहाँ पे Z जो है वो सेकेंडरी अल्कोहल होना चाहिए। कितने कार्बन का कीटोन है, छह कार्बन का, तो सेकेंडरी अल्कोहल कितने कार्बन का होना चाहिए, छह कार्बन का। अब देखो यहाँ पे Z क्या दे दिया, तीन कार्बन का, बेकार। Z क्या दे दिया, चार का, तीन कार्बन का अल्कोहल, बेकार। Z क्या दे दिया, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, सही बात है, छह कार्बन का अल्कोहल है, वो भी सेकेंडरी पोजीशन पे सेकेंडरी अल्कोहल है। और नीचे देखो वन टू थ्री फोर, बेकार। C will be the right answer, C will be the right answer and that is the trick my dear. ऐसे इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस को सॉल्व करते तो मतलब ही नहीं है इस राम कहानी से। लास्ट स्टेप देखो, पहले वाला समझ जाओ, Z के ऑप्शंस को मैच कर लो, सिंपल।
इस तरीके से ऑर्गेनिक करोगे ना, और यार जैसे मैंने ऑर्गेनिक पढ़ी थी सेम वही तरीका तुम्हें भी पढ़ा दिया है। अब अगर इसके बाद अगर आप मेरे ट्रिक्स नहीं अप्लाई कर पा रहे हो, अपना टाइम नहीं बचा रहे हो, तो बेटा कमी तुम में है, ठीक है। अब देखो लॉन्ग मेथड टीचर्स क्या बताएँगे, पहले एक्स बनाओ, एक्स क्या होगा, एल्कीन, जिसपे कि ब्रोमीन क्या कर रहा होगा, डीकलराइज। अबे हमसे क्या मतलब है, डीकलराइज कर रहा है, उसने पहले ही बता दिया, तुम प्रोडक्ट क्यों बना रहे हो, बेवकूफ हो ना तुम, पेपर में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। अब आओ, उन्होंने कहा एचबीआर के साथ रिएक्शन कर रहा है, हमने मान लिया एचबीआर के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो ये बॉन्ड टूटेगा, एक जगह पॉजिटिव एक जगह नेगेटिव, बीआर चिपका दो पॉजिटिव वाली जगह पे, ठीक। हमें पता है हेलो एल्केन को एनएओएच के साथ कराओगे तो बीआर की जगह पे ओएच निकल जाएगा, हम सबको पता है, ठीक। फिर हमने जेड बना लिया, अरे मेरे बच्चे कितना मेहनत वाला काम किया तुमने, एनटीए वाले आके तुमको गोल्ड मेडल देंगे। अबे क्यों बनाया जब तुम सीधे से जानते हो कि जेड एक सेकेंडरी अल्कोहल है, तो ये बना के तुम 10 मिनट बर्बाद करके यहाँ पे पहुँचे, बेटर है इतना सा दिमाग लगाओगे तुरंत पहुँच जाओगे जेड पे, एक ही ऑप्शन है जिसमें सेकेंडरी अल्कोहल 6 कार्बन का दे रखा है, ठीक। सिंपल ये ट्रिक्स होती हैं, इसीलिए मैं कहती हूँ कि मुश्किल कुछ नहीं है, मुश्किल कुछ नहीं है, मुश्किल सिर्फ ये करना है कि you don't trust yourself and the process, कि अगर आप घिस रहे हो तो डेफिनेट सी बात है कि आप जीतोगे भी। So trust yourself and trust the process. इस ऐसे ही ट्रिक्स के साथ हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। किसी बच्चे को कोई डाउट हो डेफिनेटली आप इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हो। I will be very glad to answer your doubts and hopefully all the very best for your exams.